या संजे दत को करी ही ठॉलिवूद के ओर राइज अगसर? क्या बॉलिवूद के आकर्स को किया जाता है पस पबिसिटी के लिए एक कास्ट? ठॉलिवूद के फिल्मेकर से लेकर लेकर लेट आकर तक हमेशा से बॉलिवूद और हंदी सिनेमा कुल लेकर कापी काफी ज्यादा welcoming रहे हैं इसकी बज़ा बड़े paycheck फॉरें में shoot कहीं पिल्मे या पिर एक बड़कर एक बड़े budget के set को माना जाए या पिर एक नई इंडस्टी में शुरुआत करने की excitement लेकिन अचानक से ही Bollywood sound की तरफ चाते भी देखा जा रहा है और sound की movie इंडस्टी भी इसको देखकर काफी काफी ज्यादा खुश है वैसे तो Bollywood का sound में चाना अस्ते और नब्डे की दशक परे शुरू हो चुका था लेकिन सोराली बेंप्रे, शिल्पा शेती, ब्रीदी जिंटा, अच्पधया राए या रैडवानी, मिध्या, बालर और श्रदा कपूर जैसे नही आक्टर्स ने इससे आगे मैठाया है हाले वाले कुछ समय में हम दो Bollywood के कई नही और पुराने आक्टर्स को तीलगू movie दास्टी में देखने वाली है आलया भट को ही देख लिजे ना जरोनी उड़ता पंचाब और हाईवे जैसी फिल्मों से खुद को पुर्व किया जरल रैसे स्राचा मॉली की movie श्रबलार में दिखने वाली है टीम बार नाश रवार्ड वीतने वाली कंगडानी हाली में ज्रे ललीता का किरिदार निभाया था इस लिस्क में एक नया नाम जुड़ने वाला है और वो है संजे दत का जो की यश्की movie केजिए अप्षाप्रटू में विलन का किरिदार में दिखने वाले हैं संजे दत का किरिदार काफी खतरनाग दिख रहा है और एक तरफ तो फ्यांस उस लोग से काफी कुछ थे वहीं दूसरी और लोगों के जीच ये सवार उठा है कि क्या उन्ही तेलगू मूवी इंदास्टी में एक्सलेप्ट किया ठ्राएगा के जी एक साब्रटू ज्रसी परी मूवी में विलन का किरिदार निभानी के लिए संजे दतने महनत तो बहुत की है और इसकी छलक देखी जा सकती है लेके अगर तेलगू मूवी इंदास्टी की ओडियंस को एक पॉलिवूड आफ्टर का इतना बड़ा किरिदार निभाना पसंद नहीं आया तो इस मूवी के प्रेद्यूजर्स के लिए काफी बड़ा नुकसान हो सकता है और ऐसे में सवाल ये भी उठता है कि क्या मेकर्स ने पहले इस बात की रिसाच की थी और की भी है अगर तो क्या एक बॉलिवूड आफ्टर का विलन का किरिदार निभाना कि तेल हूँ आफ्टर के निभाने की ड्रेसा रियाक्शन लापाएगा या नहीं दूसरी ओट बॉलिवूड के आफ्टर को कास्ट करने में मूवी के मेकर्स को बड़ी हुई पाप्डिसिटी मिल सकती है जो संजद आफ को कास्ट करने के लिए एक एहम बच्छा हो सकती है क्या हीरो को मारना है? फिल्म को हिट कराने का तरीका? Hello and welcome to Bollywood Studios. This is Sachi, your host with another interesting video. So let's get started. Bollywood को फिल्म में हमेशा से ही emotion से भरपूर होती है. Bollywood की फिल्म हो और उसमें आपको emotion, action और drama सवरूर देखने को मिलेगा. और शायद इसलिए audience को ऐसे फिल्में देखना भी पसंद है. क्या आपको याद है कि last कौन सी ऐसे फिल्म थी जोसे आपने देखा था और आपको फिल्म देखकर रोई थे? अगर फिल्म का आक्चल आपको अपने दुख में रुला दे तो इसका मतलब यह है कि फिल्म पूरा पैसा वसूल है. और Bollywood का यही मंत्र टॉलिवुट भी अब इस्तमाल कर रहा है. आज हम बात कर रहे हैं यह अच्की KGF2 की जिसने अपनी दुख भरी कहानी और अपने मा को दिये गए वादे को बरे परदे पर दिखा कर पूरे ओडियल्स का दिल भी जिया और यह फिल्म इसनी हिट हो गई कि लोग अब इसके सेकेंड पार्ट का बेस अबरी से इतिजार करने हैं KGF2 की हाइप इसनी जादा है कि कुछ तुम्हें पहने तो ओडियल्स ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोजी से ओफीशिल फॉलिटे की दिमांद कर दी ही जिल्दम इस फिल्म को रिलीज दिया जाएगा आपको बता दे KGF2 में हम सीरो के किरदार में याश यानी रॉकी भाई और अधीरा के किरदार में हम संजदत को देखने वाले हैं आपको बता है इस फिल्म का फ्लाइमेक्स पुल ओन हाई वोल्टेज अक्शन से और साथी साथ इमोशन से घड़ा होगा जब यश और संजदत्र से बड़े आक्टर एक दूसरे का सामना करेंगे तो बड़े बड़े पर क्या होगा यह बात अब सब जानते हैं धमा का सोचने वाली बात यह है कि काफी लोग इस बात का अनुमान लगा रहे हैं कि क्या फिल्म के एंड में रॉकी भाई की मौत हो जाएगी काफी बार फिल्म के डाइरेक्टर और मेकर्स ओडियोंस को इमोशन वाली थी और लोगों का दिल जीत लिया था इस फिल्म के एंडिंग में सिधार महलोतरा जो विकरम बत्रा का स्किर्दार निभाते हैं उनकी मौत हो जाती है जिससे काफी सारे लोग connected फील करते हैं और जब इस फिल्म के एंडिंग में गाना बचते हैं मन भर्या तो लोग और भी जादा connected हो जाते हैं और emotional हो जाते हैं बैग्रोंग में गाना मन भर्या इस फिल्म के emotion को और बढ़ा देते हैं और शाइद climate से audience का भी दिल भराया और इस फिल्म को super duper hit करार कर दिया गया यहीं इस पहले भी काफी बाद फिल्म में hero की मौत को emotion high करने के लिए लिए और इसके लोगों को लग रहे है कि क्या रौकी भाई के किरदान को भी मार दिया जाएगा लोगों को emotionally connected फिली कराने के लिए और उनके आँखों में आसुलाने के लिए सबसे नए और modern फिल्म क्या KGF 2 के बाद रौकी ठोड़ देंगे कुंडा गर्भी Hello and Welcome to Wally Dad Studios. KGF Chapter 2 वही से शुरू होगा जहां KGF Chapter 1 हर भी हुआ था. पहने पार्ट में यश रौकी कुदार सोने की फीर में स्ट्रबल करने ही लोगों के मस्था बनते हैं. इस फिल्म में रौकी को लोगों के लिए लट्रे में देखा जाएगा और फिल्म के एंड में प्ल काड़ा दिखाया जाता है. और वही चीज KGF 2 में भी होने वाली है. KGF 2 में इस संजय के लुप को काफी पसंद किया जा रहा है. ऐसा इसलिए क्योंकि उनके लुप को खुंकार के साथ साथ एक modern झलग भी दिया गया है. और उनके लुप काफी कूल माना जा रहा है. उनक सब पहली बार होगा जोब एक विलेन की पहचान टैटू से होगी. पर अधीरा की जीवन में टैटू का इंपोर्टन कुछ अलग है और इंपोर्टन है. क्योंकि अधीरा अपने बॉड़ी पर इन टैटू के वरिये कुछ कोड़ वर्ट्स लिखते में नजर आएगा. आज सब्सक्राइब मतलब 8Apps वाला सूपरकार. आपको बता दें, सब्सक्राइब का किरदार अधीरा, गरूर और विराट के चाचा सूरेवर्धन का भाई है. वो सूरेवर्धन का सक्सेशन बना चाहता था पर इसके लिए गरूर के साइट से हान नहीं थी. उसने अपने रौकी की मदद और सरकार की च्छेट मानी पे रौकी फिल्म के खतरनाख विलेन अधीरा को थोखा देंगे. एजिए चुके फिल्म के एंड की बात करें तो रौकी का किरदार मरेगा नहीं तो वो अपनी सारी पुरानी आदत में खोड़ देगा और साथी साथ जो भी घु को की मदद दरबाएं. तो सबसे जादा माइने रखता है कि रौकी का कंट्रिडूशन दुनिया को कैसे एफेक्ट करता है और क्या मेंसल केता है? अभी मसाला फिल्म में इसे बेसिक ट्रॉट पर काम करती है. आपको क्या लगता है? क्या हो सकती है? केजिए फू की एंडिं तो एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉलिग्राफ्ट स्टुडियोज की इस नई पेशकश में हीरो, विलन, क्लैमर और पूरी क्रू की मेहनत से बनती है एक फिल्म लेकिन उस फिल्म में सबसे ज्यादा ध्यान से देखा जाता है हीरो और विलन का गै KGF Chapter 2 के विलन संजर दत के लुग पर सब ने बात की लेकिन KGF Chapter 2 और KGF की हीरो की बात करना सब भूल गए जबकि यश की लाइफ पर रॉकी ने गहरी चाप छोड़ी थी वो इसलिए जब रॉकी की एंट्री KGF में हुई उससे पहले रॉकी का नाम सिर्फ यश था उनकी पहचान उनके नाम से होती जो नाम था यश लेकिन जैसे ही यश रॉकी बना तो उसे गैंक्स्टर लुक देने के लिए लंबे बाल और बड़ी दाड़ी लगाए गई ताकि वो एक गैंक्स्टर लगें लेकिन इसी के साथ रॉकी के किरदार में कुछ अच्छी आदत ने डाली गई जिससे वो एक अच्छे गैंक्स्टर लगें फिर केजीएफ रिलीज हुई केजीएफ में रॉकी के लुक को काफी पसंद किया गया उसे नो शेव नवेंबर लुक से भी चोड़ा गया क्योंकि रॉकी की मां को कैंसर था लेकिन पैसों की कमी के कारण वो उनका के लाज नहीं करवा पाए थे इसलिए इसको नो शेव नवेंबर से चोड़ा गया अगर आपको नो शेव नवेंबर का मतलब नहीं पता तो बता दें नो शेव नवेंबर एक प्रेंड है जिसमें कोई भी अपनी ग्रूमिंग पर होने वाले खर्ची को कैंसर पेशेंट को डोनेट कर देता है और खुद की ग्रूमिंग पर नहीं करता यही करतिक कुछ टाइम पहले यस भी सोशल मीडिया पर नज़र आये थे उसी के साथ बॉलीवुड में भी लंबे बाल बड़ी दाड़ी का चलन हुआ बॉलीवुड में सबसे पहले ये ट्रेंड रनबीर बंटेंग लेकर आये थे बताते हैं रॉकी के लुप के बाद लोग यश को रॉकी के रूप में जानने लया लेकिन उनकी real identity से ज्यादा लोग उनकी real identity रौकी भाई के रूप में ज्यादा पसंद करते हैं रौकी के फैंस ने उनके hair style को copy किया लेकिन उनका hair style लोग वाकई अच्छा था जिसकी वज़े से ही उसे खुद यश ने भी real life में maintain करके रखा है आज भी जब हम यश को देखते हैं तो वो सोशल मीडिया पर अपने लंबे बाल और nicely maintained beard को दिखाते नज़र आते हैं और अब KGF2 में भी वो इसी लुक में नज़र आएंगे साथ ही बता दें इस लुक के पीछे सबसे बड़ा हाथ यश और रौकी के हेर स्टाइलिस आलिम हाकिन का हाथ है उन्हीं ने यश को रौकी बनाया है जो आज एक प्रेंट बन चुका है बता दें एक बार फिर यश इसी रौकी लुक को KGF2 में साथ लेकर आएंगे किस के लिए देंगी श्रिण भी शेटी रौकी भाई को धोका क्या इनायत खलील मिलाएगा रौकी भाई से हाथ जहां आपको मिलता है बॉलिवुड की तमाम इंट्रस्टिंग खबरे वो भी मेरे आनी शुती के सार KGF के कई सारे किरदारों के बीच आपस में क्या कनेक्शन है क्या आप लोगों ने इस बात का अंदाजा लगाया रमेका सेन का किरदार निभा रही रवीना टंडन और अधीरा का किरदार निभा रही संजैदत अधीरा को गरुडा केजिफ के अंदर मरवा देता है जहां सबको लगता है कि अधीरा की मौत हो चुकी है और ये जानकारी उस तक सिर्फ अधीरा ही पहुचा सकता है क्योंकि बाकी जितने भी कारेक्टर्स जो की केजियों से जुड़े हुए है सब के सब रमिका के खिलाफ ही नजर आए है रोकी भाई भी जिस पर अंदा भरोसा कर सकते हैं वो है उनका चूला रीना यानिकी श्रिदी शेटी लेकिन अगर ऐसे में सिर्फ इकलौता ऐसा इंसान जिस पर वो भरोसा कर रहे है वो भी उन्हें धोका दे दे तो कैसा लगेगा श्रिदी शेटी जहां रोकी भाई का कदम कदम पर साथ निभाती होई दिखाई देंगी वहीं हर कदमों के पीछे वो रोकी के लिए जाल बुनती जाएंगी जिसका खुलासा फुल्म के क्लाइमाक्स पर होगा पोस्टर में जिस तरह का श्रिदी शेटी का लुक नजर आ रहा है उसे ये एक ऐसा मोमेंट दिखाई दे रहा है जहां वो गेट खोल कर पल की बिचा कर किसी का स्वागत कर रही है लेकिन वहां केचेफ में गरुडा को मायने में काफी लंबे समय का वक्त लग गया था शायद अब तक श्रिदी शेटी को कोई और मिल गया होगा जिसने रौकी की कमी उनकी जिन्दगी में पूरी कर दी लेकिन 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 अभी एक और इंसान बागी है जुसकर रौकी भाई भरोसा कर सकते हैं वो एकलोता ऐसा इंसान है जिसे पता है कि रौकी भाई को हराना कितना ज्यादा मुश्किल है और वो है दुबाई का शेक इनायत खलील, जो इनायत खलील मुंबई में सिर्फ रौकी भाई के होने से अपनी ड्रग सप्लाइन नहीं कर पाता था, वो पूरी KGF को रौकी के होते हुए कैसे हड़ाप सकता है? दोस्तों किसी बड़ी स्टार से यह उमीद कैसे की जा सकती है कि वो इतनी बड़ी गल्ती कर जाया? बिना स्क्रिप्ट करें, बिना इनके फिल्म लेखें इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया? जी हाँ, ऐसे ही गल्ती कुई है, KGF 2 से सुन्ख्यों में आई रवीना करने से, जो काफी इनों से बॉलिवूद में नजर बन थी, जिनोंने काफी वक्स से कोई फिल्म नहीं की थी, लेकिन अब वो फिल्म कर रही है, और फिल्म में चाने को भी तयार है, वो भी बिना किस की फिल्म की स्क्रिप्ट पहें, आपको बताते की फिल्म KGF 2 की बातें तभी से हो रही है, जब से इसका पार्ट 1 रिलीज होकर हिट हुआ है, फैंस इसके दूसरे पार्ट का बेस सब्री से इंचिसार करने लगे थे, डायरेकर प्रशांत निल की इस फिल्म में इस बार ब काफी शादार, मरत तो रबीना कहती है, फिल्म की स्टोरी लाहिट से मैं काफी इंप्रेस्ट हुई थी, टीम से लगातार बातशीट हो रही थी, प्रशांत ने मुझे स्क्रिप्स उनाई और मैंने बिना KGF का पार्ट 1 देखे ही, फिल्म के लिए हामी बढ़ दी, लेकि कि फिर जब मैंने पार्ट 1 देखा, तो मेरे तो भोश ही उड़ गया, मेरे लिए ये न्यू एज सिनेवा अप्रोच था, हाला कि ये भी मेरे लिए जरूरी होता है कि पहले पार्ट से दूसरे पार्ट में स्टोरी लाइन की स्टरे से दर्शकों को प्रभावित करती है, औ क्योंकि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि उनके निमाग में कब क्या आइडिया आ जाए, असल हिम्या में वो काफी शान किस्म के व्यक्ति है, लेकिन उनकी फिल्म में इसके एकदम ऑपजेटी है, दोस्तों केचिया अप चैप्र 2 का पहला टीजर आज जन्वरी को रिली इसको जाकर खत्व होगा, जी हाँ, इसे बेच इस फिल्म से कितने मोस्तर और कितने गाने सामने आता है, इसका फैन्स को बेस सब्री सेंव पिजार है, तो इस फिल्म के लिए आपकी एकसाइटने लेवल कहा पर है, प्लीज हमें कवें बोक्स में बताइए, मुझे बॉली इन फिल्मों की कमाई भी करोडों में होती है, बॉलीवुड की फिल्मों ने ही 100 करोड और 200 करोड कलब का निर्मान किया है, लेकिन कुछ समय पहले एक नई चीज देखी गई है, और वो है कि आजकल साउथ इंडियन फिल्म में भी बॉलीवुड फिल्मों की तरह एक बजट पर बनाई जा रही है, साउथ फिल्म एक्टर प्रभास, अलू अर्जुट, रामचन और जूनियर एंटियाज समेथ कई बड़े सितारे अपनी दमदार फिल्मों को लेकर सिल्वर स्क्रीन पहुचने वाले हैं, दिल्चस्त बात ये है कि इन सभी सितारों की ये इस टैनर्ड सेट पर पहुचा दिया है, उनी में से एक थी KGF, इस कटनेट फिल्म की पॉपुलारिटी के लिए एक बड़ी बात ये है कि इस फिल्म को हिंदी ओडियन्स के बीच खूब प्यार मिला, और उसी का नतीज़ा है कि अब इसके सीक्वल KGF चैप्टर 2 का बेस हो चुकी होती, फिल्म इस दिन तो रिलीज नहीं हो सकी, मगर अब ये फिल्म 14 एप्रिल 2022 को रिलीज होने वाली है, आपको बता दें कि इस फिल्म को 100 करोर के बड़े बज़ट पर बनाया जा रहा है, अब इस फिल्म के लिए एक बड़ी मुसीबत भी आने वाली है, आज क इस फिल्म को बता देंगी परहान अक्तर और रितेश सिद्वानी की कमपनी एक्सल एंटर्टेंमेंट में साउट के सूपरस्टार यश की फिल्म में केजी अफ चैप्टर टू की हिंदी राइट्स 90 करोर रुपे में खरीदे हैं, 2018 में रितेश सिद्वानी और परहान अक् यह होगी कि क्या, इस फिल्म के सीक्वल से होगा फरहान को इतना फाइदा जितना पहरी फिल्म से हुआ था, अब इसी के साथ मैं सुंबिका लेती हूँ आपसे इजाजत, तब तक करी हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट, लिड़ा से 2022 के शुरुआत में कौनसी बड़ी फि दोसो करोना काल के लंबे इंतजार के बाद एक बार फिर से सिनेबागर खुले है और फिल्म में रिलीज हो रही है और रिलीज डेट अनांस हो रहे लगातार आने वाली फिल्मों के हाल ही में, लाल सिंग चड़ा की भी नए रिलीज डेट सामने आई है, जो की 14 अपरेल को यश की फिल्म के जीएप चाप्टर 2 के साथ रिलीज हो रही है, इनके अलावा भी कई मोस्त अवेटिट फिल्में ऐसी है जिनका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में क्लैश देखने को मिल सकता है, फिल्हाल के जीएप चाप्टर 2, जो की मोस्त अवेटिज फिल्म है, अगर लाल फिल्हाल हम आपको बताते हैं, और कौन कौन से फिल्म में टक्राइडी है, साल की शुडवाद में इस इस राजा मौली की पैन इंडिया फिल्म ट्रिपल अर भी रिलीज होने जा रही है, जिसमें आलिया भात, रामचरन, जुनिया इंडिया नजर आएंगे, फिल्म साथ इसे दोनों फिल्मों की करमाई पर असल पढ़ सकता है, इसके बाद नम्मर आएगा, अक्षे कुमार और जॉन अब्राम की फिल्मों का प्रितुरा जाने वाली है, और अटैक, जो कि जॉन की है जनवरी में टक्राइगी, चंद्र प्रकास दुवेदी के निर्देशन में प्रितुराज 21 जनवरी को रिलीज होगी, जबकि लक्षा राज आनन के निर्देशन में बने अटैक उसके तीन दिन बार रिलीज होगी, सोची कितना फरक पढ़ने बाला है दोनों फिल्मों को, फिर आएगा बधाई दो और बिफोर यू डाए का फ्लाइश चार फरिवे को एक साथ, राजकुमार राव भूमी पे निकर की डढ़ाई दो, उनीज राज रशर्मा, काव्या, कश्यप की फिल्म, बिफोर यू डाए आएगी, दोनों ही तकर आएंगी, देखनाओं का कौन आगे निकलेगी, उसके बाद नमबर आएगा संजे निला भनसाली की मूस अवेटित फिल्म गंगु भाई काथिया बाड़ी, जो कि 6 जनवरी की बजाए 18 फरवरी को रिलीज होने वाली है, यानि कि दोनों ही फिल्मों की बीच पार्टे की तकर हमें देखने को मिल सकती है, उसके बाद नमबर आएगा बच्छन पांडे और शमशेरा का, आक्षे क स्टार होरर कमेडी बूलवलया 2 और इसके बाद आपको बता दे अनेक रिलीज होगी, बूलवलया 2 रिलीज होगी 25 मार्च को 31 मार्च को आनी है, आईश्वान खुराना की अने, यानि कि इनका भी बॉक्स ओफिस क्लैश देखने को मिलेगा, फिर आएगा हमारे लाज कौन कौन आगे जाएगी नीचे कमें सेक्षिन में बताईएगा और इसी तरह की दूसरे अप्रेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारी चैनल बॉलीग्रास स्टुडियोज को सब्सक्राइब का दिल से सागट है बॉलीग्राइब स्टुडियोज की फिल्मी दुनिया में और मैं को आपकी होस्त प्रतिच्या लेकर आई हुआ आपके लिए दर्वागरम बॉलीवड नीवूद दोस्तों किसी बड़ी स्टार से ये उमीत कैसे की जा सकती है कि वो इतन की बड़ी गल्ती कर जा है बिना स्क्रिप्ट पढ़े बिना इनकी फिल्म देखे इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया जी हा ऐसे ही गल्ती हुई है केचिव तू से सुल्ख्यों में आई रवीना तनल से जो काफी इनों से बॉलीवूद में नजर बन थी जिनोंने काफी ब पार्ट वार्ड रिलीज होकर हिट हुआ है फैल्स इसके दूसरे पार्ट का बेस सब्री से इंतिसार करने लगे थे डायरेक्टर प्रशांत निल की इस फिल्म में इस बार बॉलिवन आक्रस रवीना रंणन और संचे ड़त देखने को मिलेंगे हाली में रवीना ने इस फि स्टोरी लाहिट से मैं काफी इंप्रेस्ट हुई थी टीम से लगातार बाक्षीट हो रही थी प्रशांत ने मुझे स्क्रिप्स दुनाई और मैंने बिना केजिएप का पार्ट वान देखे की फिल्म के लिए हामी बढ़ दी लेकिन फिर जब मैंने पार्ट वान देखा तो मेरे तो भोश ही उडगे मेरे लिए न्यू एज सिनेवा अप्रोच था हाला कि यह भी मेरे लिए जरूरी होता है कि पहले पार्ट से दूसरे पार्ट में स्टोरी लाइन की स्थरे से दर्शकों को प्रधावित करती है और फिर मेरा रोल काफी दिच्चस्त होने वारा था तो मैं इसके लिए कैसे मना करें रवीना आगे कहती है कि प्रशान दील का काम शान दा रहा है मुझे लगता है कि उनका काम ही उन्हें स्पेशल बनाता है क्योंकि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि उनके दिमाग में कम क्या आइडिया आ जाए असलिना में वह काफी शान है क्योंकि फिल्म को रिलीज होने में अभी भी कुछ महीने बाकी है जो इंतजार 14 अपरें 2022 को जाकर फट्म होगा जी हा इसी बीच इस फिल्म से कितने मॉस्टर और कितने गाने सामने आता है इसका फैन को बेस सब्सें इनतजार है तो इस फिल्म के लिए आपकी बॉलिवुड फिल्म में कुछ चीजों के लिए खास जाने जाती हैं और इन में से कुछ चीजें हैं बॉलिवुड के गाने और बॉलिवुड का बड़ा बचट बॉलिवुड फिल्मों से बड़े बजट फिल्मों को दुनिया भर में जाना जाता है बॉलिवुड फिल्मों करोडों के बजट पर बनाई जाती है और इसलिए इन फिल्मों की कमाई भी करोडों में होती है बॉलिवुड की फिल्मों ने ही 100 करोड और 200 करोड कलब का निर्मान किया है लेकिन कुछ समय पहले एक नई चीज़ देखी गई है और वो है कि आजकल साउथ इंडियन फिल्म में भी बॉलिवुड फिल्मों की तरह एक बड़े बजट पर बनाई जा रही है साउथ फिल्म अक्टर प्रभास, अलू अर्जुर, रामचन और जूनियर एंटियास समेथ कई बड़े सितारे अपनी दमदार फिल्मों को लेकर सिल्वर स्क्रीन पहुचने वाले है दिल्चस्प बात ये है कि इन सभी सितारों की ये अपकमिंग फिल्म मेगा बजट फिल्मे है जिस पर पुरी दुनिया की निगाहें लगी है बजट के मामले में ये सभी फिल्में बॉलिवुड को भी हिला देने वाली है दक्चन भारत में आई साउथ फिल्मों को देश भर में पॉपुलारिटी के नए स्टानर्ड सेट पर पहुचा दिया है उनी में से एक थी केजी अप इस कर्नट फिल्म की पॉपुलारिटी के लिए एक बड़ी बात ये है कि इस फिल्म को हिंदी ओडियंस के बीच खूब प्यार मिला और उसी का नतीज़ा है कि अब इसके सीक्वल केजेफ चेप्टर 2 का बेसबरी से इतिजार किया जा रहा है अगर देश में करोना वाइरस की स्थितीन इतनी बूरी नहीं होती तो केजेफ चेप्टर 2 को पहले ही रिलीज किया जा चुका होता और ये फिल्म 16 जुलाई को सिनिमा घर में रिलीज हो चुकी होती फिल्म इस दिन तो रिलीज नहीं हो सकी मगर अब ये फिल्म 14 एप्रिल 2022 को रिलीज होने वाली है आपको बता दें कि इस फिल्म को 100 करोर के बड़े बजट पर बनाया जा रहा है अब इस फिल्म के लिए एक बड़ी मुसीबत भी आने वाली है आपको बता देंगी परहान अक्तर और रितेश सिद्वानी की कमपनी एकसल एंटर्टेंमेंट ने साउट के सुपरस्टा यश की फिल्म में केजी अफ चैप्टर टू की हिंदी राइट्स 90 करोर रुपय में खरीदे है 2018 में रितेश सिद्वानी और फरहान अक्तर की एकसल एंटर्टेंमेंट ने केजी चैप्टर वन फिल्म के राइट्स को भी खरीदे थे तब सभी को लगा था कि वे इस फिल्म में क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं इस फिल्म में तब इन दोनों ने जितना पैसा लगाया था उसका 30 गुना कमाया था और देखने वाली बात ये होगी कि क्या इस फिल्म के सीक्वल से होगा फरहान को इतना फाइदा जितना पहरी फिल्म से हुआ था अब इसी के साथ मैं सुंबिका लेती हूँ आपसे इजाजत तब तक कि हमारी वीडियो को लाइक कमेंट इनके अलावा भी कई मोस्त अवेटिब फिल्में इसी है जिनका बॉक्स ओफिस क्लेक्शन में क्लैश देखने को मिल सकता है फिल्हाल की एजी अप चैप्टर 2 जो कि मोस्त अवेटिव फिल्म है अगर लास सिंग चद्दा से तक्रादी है तो एक अलगी चीज देखने को म होगे तो देखना होगा अगर दोनों पर क्राइश होगा तो कौन आगे लिख लेगा आप बताईए का कौन आगे निकल सकता है फिल्हाल हम आपको बताते और कौन कौन से फिल्म में टकराए रही है साल की शुरुआद में एससरा जा मॉली की पैन इंडिया फिल्री भी रि अक्षे कुमार और जॉन अब्रायम की फिल्मों का प्रितुरा जाने वाली है और अटैक जो कि जॉन की है जन्वरी में टकराएगी चंद्र प्रकास दुवेदी के निर्देशन में बनी प्रितुराज 21 जन्वरी को रिलीस होगी जबकि लक्षा राज आनन के निर्देशन में बनी अटैक उसके तीन दिन बार रिलीज होगे सोची इतना फरक पढ़ने वाला है दोनों फिल्मों को फिर आएगा बदहाई दो और बिफोर यू डाय का फ्रिवें को एक साथ राजकुमार राव भूमी पेढ़ने करकी बदहाई दो उनीज राश्रमा काविया दोनों ही तकराएंगी देखनाओं को कौन आगे निकलेगी उसके बाद नमबर आएगा संजे लीला भनसाली की मोस अवेटिद फिल्म गंगु भाई काथिया बारी जोगी 6 जनवरी की बजाए 18 फरवरी को रिलीज होने वाली है यानि कि दोनों ही फिल्मों की बीच अक्षे कुमार की बच्चन पांडे और अंबीर कपूर की शमशेरा फरवरी में दो हफ्ते के अंतरान में रिलीज होगी बच्चत वाले चार मार्श को रिलीज होगी दोनों ही फिल्में तकराएंगी फिर आएगा बूल बुलेया 2 और अनेक का नंबर कार्दे कारण की आर यानि कि इनका भी बॉक्स ओफिस क्लैश देखने को मिलेगा फिर आएगा हमारे लाज सिंग चद्धा और केजएप चैप्टर 2 का क्लैश मतलब की आने वाले 2022 में शुरुआती महीनों में यह सब आपको देखने को मिलेगा आपको क्या लगता है यह फिल्म में ठकराएगी कौन गौन आगे जाएगी नीचे कॉमें सेक्षिन में बताइएगा और इसी तरह की दूसरे अपडेट के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल बॉलीग्रास स्टुडियोज को आके संजय दग की खुशी के पीछे क्या है राज और किसका होगा के जीएफ पर पूरा पूरा राज नमस्कार सस्ट्यका अलादाब तहे दुल से स्वागत आपका वापिस से आपके अपने यूट्यूब चैनल बॉलेपरास स्टूडियोज के एक फ्रेश न्यू वीडियो में और मैं हूँ आपकी पुरानी होसर दोस्ट शुती आज हम बात करेंगे Most Thrilling Film of 2019 जुसके ट्रेलर नहीं सभी के रोंग्टे खड़े कर दिये थे कननट बेस्ट इस टॉलेवुड मूवी के हर एक सीन में क्लाइमेक्स और पूरी मूवी में भर भर कर आक्शन ट्रिल एज किया गया था ताकि दर्शोकों का ध्यान एक बार के लिए भी इस मूवी से ना हटे तो आप समझी गए होंगे कि हम किस मूवी की बात कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों हम बात करें हैं के जीएफ की रौकी भाई के मुंबई का राजा बनने के जुनूर ने उनको के जीएफ तक का सरताज बना दिया था और जैसा कि हम सबने पहले पार्ट में देखा भी था लेकिन पार्ट वन की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि रॉकी के खिलाफ प्राइम मिनिस्टर डेथ वारिन जारी करती है और उनकी सरकार इतिहास की पन्नों से भी उसका नामों निशान मिताने में जी तोड मेहनत करती है आखिर क्यूं पिक्चर में दिखाया जाता है कि रॉकी बुरे लोगों के लिए दानव और भले लोगों क खड़े किये हैं जिसके जवाब को जानने के लिए दर्शकों का उतसा नहीं थम रहा है चाप्टर वन की स्टार्टिंग में दुबाई के ड्रग स्मगलर इनायत खलील के बारे में बताया गया है जिसकी पहचान किसी को नहीं थी और अनुमान लगाया जा रहा था कि यह र इनायत खलील की कोई जानकारी अजलक नहीं दी गई है टीजर को कंड़ या हिंदी जैसी रीजिनल भाशाओं में रिलीज ना करके डायलोग के साथ इंग्लिश में रिलीज किया गया है पूरी फिल्म में ये दिखाया जाता है कि अधिरा मारा जा चुका है और पूरा समरा सूर्य वर्धन के बेटे गरुडा के नाम पर है फिल्म में अधिरा के रोल के लिए चुना गया है संजय दत को जिनोंने इस रोल के साथ पूरी तरह से इंसाफ किया है उनका अधिरा लोगों को काफी पसंद आ रहा है संजय दत ने खुद ये स्टेट्मिन दिया है कि वो टाइम बात जाकर उन्हें ऐसा इंटेंस नेगेटिव रोल मिला है संजय दत ने 2019 में आई फिल्म पानी पत में एहमद शाह अबदिली का कारेक्टर प्ले किया था मुवी तो फिर्क फ्लॉप गई थी मगर संजय दत के फर्स्ट लुक से लेकर फिल्म में उनका इस टू में उनका विलिन कफतार देखने में कितने दिल्शस्प होता है वो तो फिल्म रिलीज के बाद ही सामने आएगा गरुडा की मौत के बाद अधरा खलील कहानी में वापस आते हैं वहीं दूसरी और सट्टा में एक नया चैरा सामने आता है एक तरफ जहां खड़पने के लिए दावेदार एक के बाद एक बढ़ते जाते हैं वहीं उस समराज को पूरी तरह से खत्म करने की फिरात में सरकार में तक्त पलट जारी है काफी ज्यादा दिल्शस्प और नेक्स लेवल ठ्रिल होगा ये देखने में कि आखिर किसके हाथ ये समराज मिलना तो पॉसिबल नहीं है मगर एंडिंग में प्राइम मिनिस्टर के डेथ वोर इंजारी करने से अनुमान लगाया जा सकता है कि केजिएफ को खत्म कर दिया जाएगा क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जहां उसे राक्षस कहती है वहीं अधिरा और खलील की पावर का अंद सही साबित होता है आखिर क्यों टल गई एक बार फिर के जीएफटू की रिलीस टेट क्या सब धंदों को हुआ करोना वाइरस से नुकसान के बाद कौन सी फिल्म की तैयारी में है प्रशांत नील तो हाई गाइस में हुश्पिया अरोरा आपकी आज की होस्ट आप सभी का स क्यूब चैनल बॉलीग्राद स्यूडियोस में तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो अब करोना वाइरस और लॉकडाउन ने तो सब के धंदों को चौपट कर दिया है इस चपेट में सिर्फ आम इंसान ही नहीं बलकि आक्टर और अक्ट्रस इस भी आए हैं आपको क्यास है कि इस तारीक पे मेकर्स इसे रिलीस नहीं कर पाएंगे इसकी वज़ा देश में कोरोना की दूसरी लहर के चलते दोबारा बिगड़े हालात हैं ऐसे में मेकर्स नहीं चाहते हैं कि फिल्म को किसी भी दरहां का नुकसान झेलना पड़े फिल्म निर्माता और निर् है कि मेकर्स चाहते हैं कि फिल्म थियेटर उसी वक्त पहुंचे जब करोना के मामले खतम हो चुके हो और फियेटर पूरी शम्ता यानी सौव पीस्दी ऑक्यूपेंसी के साथ खुले तो ऐसे में केजिये टू स्टार यश की इस फिल्म के लिए इंतजार में बैठे दर्श लीड रोल में श्टी ने दी शटी नजर आने वाली है इसके अलावा एक्ट्रिस रवीना टंटन और संजे दन भी फिल्म में एहम किरदारों में दिखेंगे इस फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और करीब करीब बन कर तयार ही है फिल्म के पोस्ट प्रडक्शन व पहले ही रिलीज हो चुका है जिसे दर्शकों से भारी रिस्पॉंस मिला है फिल्म में प्रभास के ओपोसिट लीड रोल में आदाकारा श्टूती हसन नजर आने वाली है तो क्या आप इस फिल्म के लिए एक्साइटेड है हमें अपनी राए कमेंट कर ज़ें जरूर ताकि हम सारी लेटिस्ट खबरे आप तक लाएं वो भी सबसे पहले तो आज के लिए बस इतना ही हमजादी लोटिंग एक नई वीडियो और नई आप देट के साथ आज की स्क्रिप्ट राइटर है मनीशा जैन बहुत बहुत शुक्री आप सकता क्या फिल्म के जी फ चाप्टर टू की रिलीस डेट सामने आई क्या है फिल्म में गरूरा के किरदार की असली सच्चाई फिल्म में पी एम के किरदार के लिए किसी महीला को ही क्यों चुना हलो एंड विलकम मैं हूँ आपकी होसिन दोस प्रयांका और स्वागत करती हूँ बॉलीग्राट स्टूडियोज की आज की इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे फिल्म के जी फ चाप्टर टू की अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो में एंड तक बने रहें फिल्म के जी फ इंडिया के उन गिने चुने फिल्मों में से एक है जो इंडिया के फिल्म स्टैंडर को रिप्रेजन करती है के जी फ को कितना पसंद करते हैं इसका अंदाजा आप KGF chapter 2 के इंतजार से लगा सकते हैं अब तो fans हर छोटी बड़ी खबरों पर नजर रखते हैं ताकि उन से फिल्म से जुड़ी कोई भी information मिसना हो जाए तो चलिए फिल्म KGF से जुड़ी आपकी डायरी में कुछ और पन्ने एड करते हैं और आपको फिल्म से जुड़ी चीजों की पीछे की कहानी बताते हैं और आप सुनकर दंग रह जाएंगे तो शुरवात करते हैं KGF Chapter 1 की शुरवात से जहां पर हमें एक महिला रमिका से नामक जो इंडिया के अंदर प्राइम मिनिस्टर होती है वो KGF की खात्मे के पैमान पर साइन कर रही होती है अगर आपको मालूम होगा तो इंडिया के अगर PM की लिस्ट निकाली जाए तो उन में से सिर्फ एकलौ कोई और नहीं बलकि इंडर गांदी जी है और जब वो PM बनी थी तब का टाइम मूवी के टाइम से बिलकुल मैच खाता है तो इनका ये एक स्टेपल रिफरेंस हो सकता है क्योंकि अगर वो लोग चाहते तो वो एक मेल कैरेक्टर को भी इसकी जगह रख सकते थे वहीं दू और वो करनाटका से बलॉंग करती है जहां से ये मूवी भी औरिशनली बलॉंग करती है लेकिन वहीं इससे भी ज़्यादा इंट्रेस्टिंग बात तो ये है कि जो डेट ऑफ बर्द रॉकी की फिल्म में दिखाई गई है जब वो लाइसेंस शेक करवाने जाता है असल जि उसरी दरफ फिल्म के विलन गरुडा ने भी लोगों की रूख अपा दी थी बहुत कम लोग ये जानते हैं कि फिल्म में गरुडा का किरदार निभाने वाले राम की ये पहली फिल्म थी क्या आपको पता है कि राम चंडर राजो कोई एक्टर नहीं थे वो एक्टर यश के साथ बॉडी गार्ड के तौर पर जुड़े थे और ये रोल उन्हें खुद यश और फिल्म के डारेक्टर नील ने दिया था दरसल राम को एक्टिंग का बहुत शौक है ये बात यश बहुत भली वादी जानते थे तो जब केजिएफ चैप्टर वन की स्क्रिप्ट रीड वही ऑडिशन के लिए भी राम ने खूब महनत की वर्क्शॉप्स लिए जिम में खूब पसीना बहाया और उनकी इसी लगन की वजह से वो आज राम से लेकर गरूरा तक की सफर को पूरा करने में काम्याब रहे खेर आप हमें बताईए कि आपको फिल्म में गरूरा का किर अजिए प्रवाबा ने मीडिया के साथ क्या कहना है सच्छुबाबा का अपने केराक्टर अधीडा को लेकर क्या गुजारिश की सच्छुबाबा ने यंगस्टर से ऐसे ही तमाम इंट्रेस्टिंग सवालों के जवाबों को जानने के लिए अंते तक जुड़े रहे हमारे साथ इस वीडियों है, क्योंकि हम आपको बता हुआ है, हमापन KGF से चुछड़े काफी interesting और hidden facts, revealed by one and only superstar Sanjaita. जैसे-जैसे KGF Chapter 2 की release date तेजदी आदी जा रही है, ऐसे-बैसे fans के सब का बात तूटता जा रहा है. आपको बता रही, KGF Chapter 2 साथ 2018 में आई कंदर के super hit film, KGF Chapter 1 का sequel है. हमशकार, मेरा नाम है निधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉल इबैक्स टीडियों से. आज की इस वीडियो में हम बात के देखार KGF 2 से जुड़े कई interesting facts के बारे में जो हमें खुल बताए है के GF Chapter 2 के नायक नहीं भर नायक आखा अधिता के दुपर. करेश पूज़ा के शुब अफसर पर संचुगा सेट पर जज़स के साथ साथ कंटेस्टेंट्स और उनके मेंटोर्स वारा दिया गया एक ग्रेंट कल्क. सभी जज़स और कंटेस्टेंट्स काफी excited नजर आ रहे थे. उसी excited moment के दौरान संचेदत ने कहीं ये चार बातें जिसने सभी जज़स और कंटेस्टेंट्स को एमोशनल होने पर मजबूर कर दिया था. आई ये जानते हैं क्योंसी हैं ये चार बातें. नमबर वान उन्होंने सभी लोगों से बात करते हुए सबसे पहले कहा कि इस तरह के महान दिन पर यहां बुलाये जाने पर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. भगवान आप सभी को अशिरवातें. इसकी बात आगे बढ़ते हुए उन्होंने अपने अक्टिंग करियर से रिलेटेट काफी एक्स्पीरियंस और मेमरीज भी शेयर ही. बात करते-करते वह थोड़ा ही मुश्नक हो गए और अगुश्नक होकर कहा, मैंने जीवन भर ज्यादा पैसे नहीं कमाएं, मैंने जो कमाया है वह है आप सब का प्यार. मुझे बहुत प्यार मिला है और मैंने लाइफ टाइम के लिए कई फ्रेंड्स भी बताए हैं. और अग्स्ट में अपनी बात को खत्म करते हुए और अग्स्टर्स के लिए एक बहुत ही स्पेशल है दिस्टेट्स में कहा थी, मैं हर यूवा से हाट जोड़ कर दहीं दिखना चाहूँता, फिक्र प्याम मेरे जीवन नाजी हूँ, मैं आपसी अन्रोज करता हूँ, तो इस तरह के जोखें को नाली मैं नहीं चाहता कि यूवा और आप सभी को किसे भी प्राप्र का सामना करना करता है। केजियस चाप्र 2, 14 एप्रिल को पूरे इंडिया में कई डिफरेंट लेगवे जिसमें रुलीज होने वारा है। नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का बॉलिगराद स्टूडियोज में, मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शुती। प्रेडक्शन हाउस प्रीन बॉर्यर पिक्टर्स को बेच दिया गया है। इसके साथ ही फिल्म में क्या आपको बता है कि यश का ये इंटेंस लुक कैसे आया है सामने। तो बता दे कि ये कोई और नहीं बलकि यश के हैर स्टाइलिस्ट आलम हकीम का काम है। जो यश को भी पर्सनली काफी टाइम से जानते हैं और यही रियर लाइफ में भी यश के हैर स्टाइल करते हैं। जब प्रिशांत नील को ये पता चला तो उन्होंने यश के हैर स्टाइलिस्ट को मुवी में रॉकी की कारेक्टिस्टिक्स बताई। ताकि वो इस पर काम कर सके। बहुत सोचने और समझने के बाद फिल्म आलेम हकीर ने यश को ये रूप दिया जो लोगों ने काफी पसंद किया। बतादे फिल्म में साउथ के सूपरस्टार यश एहम रॉकी का किरदार ने भारे हैं। उनके अलाव अभिनेता संचैदत मुख्य भूमे का विलेन अधिरा की किरदार में नजर आने वाले हैं। और अभिनेत्रीडवीना टंडन भी एहम रोल प्ले करती दिखाई देए। फिल्म केजिएफ का पहला पार्ट 2018 में रिलीज हुआ था। कंडेट तामिल तेलो और हिंदी में रिलीज की गई थी इस फिल्म में काई रिकॉर्ड अपने नाम किये थे। यह पहली कंडेट फिल्म थी जिसने तो सु 50 करोड से ज्यादा की कमाईगी थी और चौथी हिंदी में डब की फिल्म थी इसने सबसी ज्यादा कमाई थी अब KGF 2 अपनी ही फिल्म में बनाए गए कितने रिकॉर्ड तोड़ पाती है ये देखना लायक होगा आपको क्या लगता है क्या KGF 2 पांट सो करो या उससे ज्यादा का बिजनस कर पाएगी क्या प्रशान्त दील की KGF चाप्टर 2 पर लगी लागत वसूर हो पाएगी हमें कॉमेंस में जरूर बताएए और आज के लिए बस इतना है फिर मिलेंगी एक नए वीडियो के साथ तका आप खुश रहिए और सेफ रहिए क्या है फिल्म की शूटिंग लोकेशन से जड़ी की डीटेल्स क्या होने वाला है KGF 2 का क्लाइमेक्स इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लास्त तक बने रहे हमारे साथ हेलो एब्रिवन स्वागत है आपका बोलीग्राथ स्टूडियो में दोस्तों आज एक बार फिर बात करने वाले हैं फिल्म के जीएफ के अपकमिंग चाप्टर याने की चाप्टर 2 के बारे में जैसे कि आप सबको पता ही है कि के जीएफ चाप्टर 1 2018 में रिलीज हुई थी और वोल्ड वाइड एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी यही रीजन है कि इसका चाप्टर 2 सभी अपकमिंग मूवीज के लिस्ट में most anticipated है इस फिल्म से साउथ फिल्म इंडस्टरी के आफ्टर यश को बिसिनमाटिक फैन से काफी रिकॉगनाजेशन मिली और अब उनके गिंती एक रेजिंग सूपरस्टार के तौर पर की जाती है तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म के जीएफ 2 के शूटिंग लोकेशन के बारे में जब से के जीएफ चाप्टर 1 रिलीज हुई और खबरे आई कि के जीएफ चाप्टर 2 भी जल्द ही आने वाली है सबी फान्स के मन में एक ही सवाल था कि आखिर कौन सी है वो लोकेशन जहां पर के जीएफ 2 की शूटिंग चल रही है तो आपको बता दे मार्श 2019 में ही फिल्म का पहला शूटिंग सीक्वेंस हाइदराबाद में शूट किया गया था जो अगले कुछ महिनों तक चला लेकिन उसके बाद मार्श 2020 में ही COVID-19 के लॉकडाउन की वज़े से सिरूख दिया गया और उसके कुछ ही महिनों बाद यानि ऑगस 2020 में बैंगलॉर के कटिवारा स्टूडियो में एक फिल्म को रिज्यूम किया गया बैंगलॉर के फेमस कुलार गोल्ड फिल्ड में भी फिल्म के कुछ इन्पोर्टन सीन्स की शूटिंग हुई है KGF2 के शूटिंग लोकेशन का सबसे बड़ा हाइलाइट पार था गोवा का दूद सागर वाटरफॉल जी हाँ इस जगे पर यश के कुछ धमाकिदार आक्शन स्टन्स की शूटिंग हुई है और जो इस फिल्म के सबसे अमेजिंग आक्शन सीक्विन्स के तौर पर माना जा रहा है जी हाँ बता दे दूद सागर वाटरफॉल्स इंडिया की सबसे खूप सूरत और एक्जॉटिक लोकेशन से एक है और उस लोकेशन पर शूट किया गया है यश का खतरनाक आक्शन स्टन्स कितना थ्रिलिंग होने वाला है हम इस बात का अंदाजा सिर्फ बात उसी ही लगा सकते हैं जल्दी फिल्म रिलीज होने वाली है हम जानते हैं आप सभी सबकमिंग फिल्म के लिए बेहद उच्छुख है दोस्तों किसी भी फिल्म का सबसे इंपॉर्टिंट पार्ट होता है फिल्म का क्लाइमेक्स दादे फिल्म के क्लाइमेक्स की शूटिंग के लिए एक सूपर एक्सपेंसिव सेट का अरेंजमेंट किया गया और सेट को हाइदराबाद के रामुजी राउ फिल्म सिटी में लगाया गया क्लाइमेक्स के सीक्विंस का ये मेइन सीन यश और संजेदत के बीच एक दमदार आक्शन स्कन पर बेस्ट रहने वाला है माना जा रहा है कि ये आक्शन सीक्विंस इंडियर फिल्म इंडस्ट्री के आज तक का सबसे एक्सपेंसिव आक्शन सीक्विंस होने वाला है जो वाकई में ओर्डिन्स को सप्राइज कर देगा डबिंग क्या होती है? सचिन गोले को किस ने किया KGF 2 में रिप्लेस? किस आर्टिस्ट ने लाग को कमाए KGF को हिंदी में डब करके? कैसे होता है डबिंग मूवी में? अगर आपकी आवाज में कुछ खास है और आपको लगता है कि आपकी आवाज दूसरों से काफी अलग है तो आप आवाज की दुनिया में बहतरीन करियर बना सकते हैं अगर आप और लोगों से हटके कुछ अलग करियर बनाना चाहते हैं, तो एक वोईस ओवर आर्टिस्ट बन कर आप ना सर्फ अच्छा करियर बना सकते हैं, बलकि दूसरे करियर की अपेक्षा काफी अच्छा पैसा भी कमा सकते हैं. आज फिल्मों से लेकर नाटक, रेडियो, टीवी, विग्यापन, डॉक्यूमेंटरी, अनिमेशन, फिल्म्स, आडियो बुक आदी में डबिंग आर्टिस्ट की काफी मांग रहती हैं, अगर आप में वो बात है, तो आपकी आवाज आपको एक अलग ही पहचान दिला सकती हैं आपको बता दे कि डबिंग आर्टिस्ट बनने के लिए किसी खास योगिता की जरूरत नहीं है, अगर आपकी आवाज में दम है और आपकी लैंगविच पर पकड़ है मजबूत तो आप इस फिल्ड में एंट्री कर सकते हैं, अगर आप वोईस आर्टिस्ट या डबिंग के रूप में करियर बनाना चाहते हैं, तो आप में कुछ खास गुणों का होना जरूरी है, एक वोईस ओवर आर्टिस्ट में वोईस मॉडिलेशन उच्चारण भाशा पर पकड़ होना बेहत जरूरी है, इसके अलावा वोईस आर्टिस्ट को क्यारेक्टर या सिचुएश अपनी आवाज में बदलावनाना जरूरी है, जैसे एमोशन और कॉमेडी की जगह पर उस हिसाब से अपनी आवाज का डालना जरूरी है, एक डबिंग आर्टिस्ट के लिए अफसरों की कोई कमी नहीं है, ऐसी ही कुछ डबिंग आर्टिस्ट साउथ की फिल्मों का हिंदी वर्जिन तयार करने के लिए अपन किये जाते हैं, अब चाहे वो बाहु बली हो या फिर केजेव की सीरीज या कोई और साउथ की मूवी, सब में हिंदी में डब करने के लिए आर्टिस्ट चाहिए होते हैं, बता दे केजेव को हिंदी में डब करने के लिए भी ऐसे ही आर लग हिंदी में यशने नहीं बलकि सचिन गोले ने बोले है। चिलर के लिए हाथ फैलाना पड़ता है, मोटों के लिए हाथ उठाना पड़ता है। ये भी इनकी ही आवाज में धासु बना है। और वो वाला तो डायलाव आपको याद ही होगा। ट्रिगर पर उंगली रखन वाला हर शक्स शूटर नहीं होता। लड़की पर हाथ डालने वाला हर कोई मर्द नहीं होता। और अपपुन के आउकात अपने चाहने वालों के अलावा कोई समझ नहीं सकता। सचिन गोले के बोलने पर ही सबकी जुबा पर चढ़ा है। साल 2018 की मेगा ब्लागबस्टर फ की आवाज यश के साथ इतनी मिलती है कि फंग का एक एक डायलोग जान फूपता नजर आता है। लेकिन अब आगे आने वाली के जिएफटू के हिंदी डब में भी हमें यश के आवाज में सचिन गोले को सुनने का मौकान नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों अब आप जब भी केजेफ को देखेंगे तो सचिन गोले को तो जरूर याद करेंगे। लेकिन केजेफटू के डबिंग स्टार को भी नजर अंदाज नहीं कर पावे। जी हाँ केजेफटू में हमें रौकी की आवाज में संकेत महात्रे सुनाई देंगे। अब दोनों में से कौन होगा बेस्ट फॉर रौकी की आवास। आपको कहा लगता है हमने इचा कॉमन्ट सेक्शन में जरूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को कर दीचो लाइक, हमारे चानल को कर दीचो सब्स्क्राइब आउन हाँ बले कौन बढ़ना ताके इसे चटपड़ी चीज है आपको सब सब करें देखने को रहें इसे चाषी कब यूजी के दारे कि मेरे पास मार वो तकर दीचना है कि इसरफ में यश्की मा का विडियार निफाने वारी अखी उपने दीच वेजी चार साथ शोड़ी है रिगुवाइश्य। और ये पहरे पार नहीं हुआ है करें बार कर दोलों में अबीनीजियों ने परिफितों किमां वर्भी कांशिकारा तभी ना रंदन फरश्वा पपू से लेगे जोही च्रावला कर था हमारी नाई निंग की किदों जाहरी तो भाई आएं कभू रामर्पान सर्वान पर नुट पारुपानाज पीजिए फिलेदारों में जांग धिरोईं की चांग वर् निए पार प्रावला प्रावला की फ्लेक साथ कर दो भाई पूड़ी चांग ब कर दो भी घरोई में जिए चांगे बारुटे निए तो फिलेदार निए निए फो फोल्ग छो अजेरी निए तो पार लोग टो पीज़ से लेट जाएं फार पेपिमें गांग रंट निए शबएन तर्मास अप्रबार सेचिक निखाइब थे। यसी भारते भाशाओ के सब ताइकल के हाथ मिजी भी उन्या थे इस यह आधीश्याम के सभी भाशाओ के मिजी पीजित इन्हा के जिए तुके दिजने साभी दर्शकों मिने पेल गाम बश्राग्यान और करी युठी मीदियों कि बाँच की ओरो इलिप चु और राइश्या गिवी तुष्पारगों के बारे में आफ्ला क्या किना हम दोगें एक जिए कुष्पार्गों के नागा कुछ बडा करना होगा कि प्रिप्रागों कि लग्खी वाथ की लिए तुष्पार होतारता हैं जल्ज या लगान ईसकी अर्ड़ा किन से प्रक्षरों होता होगार्यास चाहिए तुर्ष्री कि ओंच रहे मुवा पलादा गिविने स्चिया निस्तथ परकु के रोगि है तर रेवानी मुझी प्रुटी साधिय में लिटिंगा इस जर्दी उमें यश को रेते हुए प्रिंदी निपोडर के यहाथ रिला निर्मातार यश को अनो ही अपने आक्सि वर्मों के लिए दाने गा जहाने लिए लिए जहाने घश के लिए गश्मी कुपती और चैटी गु मुवी एक कान अती जलर होगी रिदेशने इस प्रोजेक के लिए ग्राफिक काम को स्केच करना सुनुदी दोडिया है मुवी की शुटिंग दोहतार बाइट की सिरू होने की उमेडे है और इसके एक बनी बजट की बजट कोनी काम भी साथा है साल जिवाली जे मौके पर शांस की बारे में आनाउस्तन की मुवी कर सके है रश्नी कान अभी लीटा उनकी आफी मुवी तर्मारी जोपन 255 परोड़ का कारुवार दिया लेकिन 200 करोड़ रुपे का भारी बजट को रिताया की महामाई निर्माखाओ के लिए मेहली इस्याविन हुआ अर्मुर्गा जोट लेना के बुट साथ सुना की में काम किया ति बल ली 2000 को या कि वाइं सुलर अकीरा ने सुनाग्टी सुनाग्री सुनाग्री में निर्देश हुट लिस ने बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रिस्पॉंस दी अर्लेकिन मूवी में इंजल चीज ने किलाए अर्मुर्णती वोधा सो ने कि खुलाए आपक ये को सभिघा जाए निर्देश के DID सब्सक्रां के देखता सुनाग्री सैद्ट्राइशन के निर्चीज ने ने किलाएं की श्रमारेज रिखी हुण कि मुवमे कानु ने लगरी ते घ्रेशन गोड़ के वे रिए मुंतानीम प्रुपाज और शुटी हज़त नोखे को भी दाओं है। इसमरे पजित के नादे में प्रफिरा सुकुमारी को शामुद रही के संबच में ओपी शेयर अनाउश्टिप का भीजा है। यह शबी रही जाए प्रफिरा के उप्रफिरा को रहे जाए। KJF 2 के टीजर पर फैंस का प्रफिरा नील ने क्यों जताया अभार। KJF के रॉकी भाईगी नहीं अधीरा भी क्या एंट्री मारेगा तशन में। अक्षे के बाद क्यों दूसरे नंबर पर हैं यश की KJF 2? जानने हैं सुभी सवाला के जवाब तो वीडियो के अंतक बने रही है हमारे साथ। मैं हूँ आपकी होस्ट कम दोस अन्विता पाचत। और पॉलिवेट स्टूजियो की फिल्में दुनिया में करती हूँ आपका स्वागर। दोस्तो साथ सूपरस्टा यश की KJF 2 का इंतजार दर्शिवों के पीच बहुत ही बेसबरी से हो रहा है। ये फिल्म चुलाई 2021 को रिलीज होने वाली थी लेकिन कोरोना वायरस में हमारी की वज़े से ये सिर्मा घरों तक नहीं पहुंच पाई है। फिल्म के निरमाताओं ने कुछ महीनों पहले KJF 2 का टीजर जारी करके फैंस को रिलीज के बारे में जानकारी दी थी। लेकिन कोरोना ने फैंस और निरमाताओं दोनों की उमीदों पर पानी फेर दिया है। बता देगी महीनों ! पहले रिलीज वे टीजर पर कुछ जादू हुआ है इस पर फिल्म के जरेक्टर प्रशान नील ने कुछ दिर पहले ही ट्वीजर पर केजियर 2 का टीजर शेयर करते हुए फैंस को शुक्रिया कहा है केजियर 2 के टीजर ने 200 मिलियन व्यूज का आंकड़ा पार कर लिया है प्रशान नील ने फैंस को टीजर पर इतना प्यार बरसाने के लिए धन्यवाद कहा है प्रशान नील ने ट्विटर पर लिखा है आग सभी नी फिल्म के टीजर को जो प्यार दिया है उसके लिए शुक्रिया फिल्म वैसे तो सबको पता है कि फिल्म केजियर टू में यश्का मकाबला संजदत के साथ है जो बॉलेवुद के खल नायक माने जाते हैं संजदत ने केजियर टू के लिए अपने लुक के साथ एक्सपेरिमेंट भी किया है केजियर टू से सामने आया संजदत को फस लोग दर्शकों को बहुत पसंद आया है सुन्ने में आ रहा है कि KGF2 में संजदत के एंट्रिक शंदार गाने पर होगी जो लोगों की जुबान पर चड़ जाएगा संजदत के लावा KGF2 में रवीना धंडम भी एहम भूमिकाने बाती दिखेंगी रवीना धंडम काफी समय के बाद फिल्मों में वापसी कर रही है जिस कारण दर्शक काफी एक्साइटेड है अगर KGF2 की रिलीज की बात करें तो ये दीरे दीरे मिस्ट्री बनती जा रही है जायद अक्षे की सूरे वंच्री के लावा यश की मुवी KGF2 तारी को आगे बढ़ाने में पहले नंबर पर है जल्दी नहीं हुए फिल्म तो यश के चाहने वालों के पेशन्स में जरूर कमी आएगी तो उमीद करते हैं आप अपने फैंस को इतना इंतुजार नहीं करवाएंगे क्या यश को मिलेगी डबल रकम? कैसे होगी यश की चांदी चांदी? मेकर्स ने कैसे ओपरस मिल रहे हैं यश को? अपनी फैन फॉलॉइंग से आज नेशन को भी क्रॉस कर दिया है जिसका साब सीधा असर KGF2 पर दिखाई देगा इतना ही नहीं यश खुद भी अपनी बढ़ती पॉपुलारिटी से खास बाकिफ हैं और उन्होंने KGF2 के लिए मेकर्स से एक भारी रकम की मांग भी की है दोस्त इस बात में कोई शक नहीं है कि KGF उम्मीद से कहीं ज्यादा बड़ी सफलता थी खास करके हिंदी वर्जिन KGF1 के लिए उन्होंने 15 करोर रुपे की मांग की थी अब KGF2 के लिए वो और भी ज्यादा मांग कर रहे हैं हालकि KGF1 की पेइमेंट उन्हें रिलीस के बाद ही मिली थी लेकिन अब सीकुल की बात करें तो KGF2 के लिए अपनी फीस सीधे सीधे डबल कर दी है उन्होंने जिहां दोस्तों यश ने फिर्म के लिए 30 करोर रुपे की मांग की है जिसे मेकर्स ने मना भी नहीं किया सिर्फ इतना ही नहीं मेकर्स ने इसके अलावा यश को ऐसे भी प्रॉमसिस किये हैं जो वाकई लाजवाब है दरसल मेकर्स ने उन्हें थियेटिकल बिजनस में इसे होने वाले टोटल प्रॉफिट्स में से कुछ हिस्सा देने का भी शेयर की बात की गई है उन्हें ये चीज ओफर में मिली है यानि अब यश के लिए ये एक सोने की खान है क्योंकि सभी जानते हैं आने वाली ये फिल्म KGF Chapter 2 Box Office पर आतिश बाजी लेने वाली है शोर शोर्ट की तरह से इस बात में कोई शक नहीं है कि जब फिल्म थियर्टिकर में चले जाएगी तो कमाई के रूप में बड़े बड़े फिगर्स सामने आएगी और ऐसा लगता है कि इस बार तो मेकर्स भी यह बात जानते हैं तब ही तो इतना चिल से अभी तक यह कहा जा रहा है कि KGF 2 यश की तरह एक जैकपॉट के रूप में सामने आने वाली है दोस्तों आपको बता दे कि अगर KGF 2 भी पिछले फिल्म जैसा शो इस बार कर पाती है तो यश को कन्ड़ा सिनेमा का सबसे बड़ा स्टार बनने से कोई भी नहीं रोक पाएगा यह फिल्म इस समय की सबसे बड़ी एंटिसिपेटेट फिल्मों में से एक है प्रशान्त नील द्वारा निर्देशत इस फिल्म में यश के अलावा संजेदत, श्रिंदी शेटी, रवीना टंडन जैसे और भी कई सारे स्टार्स मौजूद होने वाले हैं यह फिल्म कंड़ा, हिंदी, मल्या, अलम, टेल्गू और तमिल जैसी पाच लाइगवजेज में 17 दिस्टेंबर को रिलीस की जाने वाली है फिल्म सचुड़ी कुछ ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक कीजे, शेयर कीजे, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जहुर दबा दीजे तो आई शुरू करते हैं आज का ये मचुदार वीडियो दोस्तों KGF के रॉकी भाई इस समय हॉलेवुद के रॉकी यानि की सुल्वेस्टर स्टैलोन की सला मशुड़ा कर रहे हैं कि कैसे आपने पंचिस को स्रॉंग किया जाए लेकिन जैसे ही ये बात बॉलेव जबने ता टाइगर शॉफ के कानों तर पहुंची उन्होंने दहाड मारी ट्वेटर पर और लिख दिया एक ट्वीट अपने प्यारे चहेते आईगन को दरसल रैंबो बनाने की ख़बर सामने आई है जिसमें टाइगर स्कॉफ को बतौर अभी नेताव लेने की ख़बर भी सामने आई शुकी है पिल से जुड़ा एक फैंग में पोस्टर की देखा गया है जिसमें टाइगर सिल्विस्ति स्टैलों की तरहे रेड हेट बेंजिना पहने फुल बॉडी पर ओल लगाए डूल मिट्टी को अपने जिम तिद बॉडी पर चिपकाए नजर आए गई दर्शेकों ने उनके लुप को पसंद भी किया तो कईयों का कहना था कि वो ही मैन के एक्शिन फिगर की तरह नजर आ रहे हैं वहीं आपका क्या कहना है इस बारे में और तो और जब बॉलिवुड रैंबो की बास फॉलिवुड रैंबो के कानों तक पहुंची तो उन्होंने भी ट्विटर पर अपना हाले दिल बयान किया और बहुत ही प्यार से बॉलिवुड को शुप्राम नहीं देते हुए कहा बाईो मेरी फिल्म का पालूदा मत कर देना क्योंकि इज़त कमाने में सालों लगते हैं और बिगाडने में अर्नब बुसामी की कही वस एक बात फिर क्या था बाल ठाकरे की तरह रैंगो के हीरो टाइगर ने कर लिया फिल्म से पैक अप और इसके बाद ये फिल्म पहुंची सीधा अपने रॉकी भाई के पास लेकिन रॉकी भाई ने भी कसम खाई हुई है जब तक बाहुवली के रिकॉर्ड तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं आखिर वादा मा से किया था तीन साल पहले और जो वादा किया वो निभाना तो पड़ेगा रॉकिंग स्टार्ट कही जाने वाले बनेता यश जो पिछले तीन सालों से दाड़ी नहीं कचवा पा रहे हैं ताकि दर्शक उने रॉकी भाई की जगए यश ना बोलने लग जाए ऐसे में वो कैसे रैम्बो के लिए हामी भर देते तो फिर हुआ वही जो मंसूरे प्रशांत नील होता है प्रशांत नील जो केजेग की सक्टोफ में इतने डूबे हुए थे कि वो अपनी फिल्म सालार के बारे में लगता है पूल ही गए हैं तब ही तो फिल्म को लेकर कोई नई खबर नहीं आ रहे हैं वही अमीर होने की ज बैल की भी नहीं सुनते लेकिन फिल्मों और असलियत में काफी अंतर है मामू तब ही फिल्म के इतने वीज और लाइक्स पाने के बाद इसे डिलीट करके दुबारा से अफ्लोट किया गया यूच्यूब पर यानि जवार एंटी स्मोकिंग की गोहार के साथ वही फिल्म के तो जेक बनाएंगे उसमें बॉलिवुद के एक्टरस को लाएंगे और धेल सारी भाषाओं में रिलीज करने का भी जिम्मा उठाएंगे वो भी पानाडमिक में साथी साथ दर्शकों को हर बार स्टोरी बोलकर रिलीज जेक को आगे खिसकाएंगे तो धंगी नहीं तो क्य और वोईस ओवर अभी तक बीच में ही लटका है जिस वज़े से फिल्म फोस्ट प्रोडक्शन में फसी हुई है और फिल्म में एक इंटेंस डार्क और स्लो सॉंग होगा जिस सिर्फ और सिर्फ अधीरा की एंट्री के लिए स्किमाल किया जा रहा है बाई वाई वाई सलाम रोकी भाई के बाद अब वनक कम अधीरा होने वाला है क्या और क्यों संजय के किरदार को इतनी अटेंशन दी जा रही है इसके पीछे का राज है काला जंडा जी हाँ टीजर अगर अपने देखा हो तो अधीरा अकेले नहीं लौट रहा है केजिएफ में बलकि पूरी के साथ होगी अधीरा के एंट्री साथ ही इस आर्मी में ठामा है काला जंडा अब दूर से तो जंडा ही लग रहा है पास से तो ट्रेलर में देखकर यह पता चलेगा इस जंडे पर जंडे का राज जहां चैप्टर वन में रोकी के सामने जिर्फ एक ही में विलिन था वहीं लड़की पर कभी विश्वास नहीं करने का बिल्कुल रिक्स नहीं लेने खाड़े बाबा लेकिन रिक्स तो रॉकी भाई ने ले लिया रमिका सेंट पर बरोसा करके क्योंकि एक दिन पहले ही उन्होंने चिप चिप पर सा पानी का वीडियो देखा था अब लड़कड़ा स्टेटस पर लगाकर फिल्म की एंडिंग कर दी चलिए तो बस एक मजाग की बात थी लेकिन क्या फिल्म में सही में रमिका रॉक्की के खिलाफ होंगी या पिर साथ अपनी राए हमें कॉमें वर्क्स में लिख कर जरूर बताएं इसके साथ ही वीडियो को लाइक करें शेय साथ एलिमेंट के बारे में और वह भी ब्लॉग बस्टर मुवी की जीफ के बारे में नमस्कार दोस्तों स्वाकर आप सभी का बॉलिग्राथ स्टूडियोज में और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी आईए सब भी सवालों के जवाब जान लेते हैं हमारी आज क इस वीडियो में तो मेक्शार आप इस वीडियो को इन तक जरूर देखें इस मूवी में दोस्तों चार चांद लगाने वाले सफल शूट लोकेशन्स और उसकी इंट्रस्टिंग फैक्स के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे के जीफ मूवी साल 2018 की कर्णर फि चांद बनाई हर मूवी में दो तरह के लोकेशन्स होते हैं लाइव लोकेशन्स और स्टूडियो लोकेशन्स बात अगर इस मूवी के खास शूट लोकेशन्स की की जाएं तो दोस्तों कई सारे लोकेशन्स और पार्ट्स में शूट हुई थी जैसे कि कोलार मैसूर और कुलार माइन्स फील्स पर भी यह मूवी शूट हुई थी जब फिर्म की 50 प्रतीशत शूटिंग खतम हो गई थी तब फिर्म का सेट बारिश की वज़ा से पूरी तरह से डिस्ट्रॉइ हो गया था दोस्तों के प्रोडक्शन फिर से तब शुरू ही जब फिर्म सेट को वाप श्किल हो जाता था क्योंकि दोस्तों बता दे कि महां पर तेज हवा और बारिश जम कर होती थी अगर हम फिर्म को एक सिनमाटिक एक्सपीरियन से देखे तो फिर्म का हर एक सेट चाहे वह फिर्म सेट हुई या फिर लाइव लोकेशन हर लोकेशन की एक लाइव और खास फ कि बड़ी मांग कौन सा बड़ा सर्प्राइज मिल सकता है केजिय फैंस को दशेरा पर ऐसे ही तमाम सवालों के जवाबों को जानने के लिए अंत तक जुड़े रही हमारे साथ इस वीडियो में नमश्कार मेरा नाम है नीधी ठाकुल और स्वागत है आपका बॉली आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे बड़े सर्प्राइज के बारे में जो जल्दी ही मिल सकता है केजिय फैंस को हमें मिली जानकारी के मताबिक दशेरा पर केजिय फैंस के लिए एक बड़ा सर्प्राइज सामने ला सकती है केजिय फैंस की टीम तो क्या है ये बड़ा सर्प्राइज आईए देखते हैं इस वीडियो में साउथ इंडियन आक्टर यश्की केजिएफ चाप्टर 2 साल की सबसे एंटिसेपेटेड फिल्म है हाला की रिलीस का इंतिजार अभी भी जारी है लेकिन फैन्स अपने फेवरेट रॉकिंग स्टार यश्क भाई को फिर से एक बार बड़े परदे पर देखने के लिए बेताब है कीजिएफ चाप्टर 2 का क्रेज भी इतना बढ़ रहा है कि सोशल मीडिया हर दिल कीजिएफ 2 पर हैश्टेग से गुलजार हो रहा है आपको बता दें हाल ही में रॉकिंग स्टार यश्क को एरपोर्ट पर देखा गया था वहाँ पर वे कई फैन्स के साथ सेलफी लेते हुए और पेपराजी को कोज देते हुए एक अलग अंदाज में नज़र आए बाद में उन्हें मुंबई की रोट पर भी देखा गया स्क्रीन पर उनके स्टाइल और तौर तरीकों ने पहले ही पैन इंडिया फिल्म फैन वीवर्स को अट्रेक्ट किया है लेकिन अब उनकी रियल लाइफ लुक्स भी खूप सुर्खियां पटो रही हैं जिससे पता चलता है कि रोकी भाई रियल लाइफ में भी वही स्टाइल और स्वाग कैरी करते हैं यश के इस लोग को पसंद करने वाले फैन्स ने उन्हें रियल बॉस कहा और अनुमाल लगाया कि यश, संजेदत और अविना टंडन अभी नीट केजी एफ टू भारत में सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक बन जाएगी हाल ही में केजी एफ टू की मेकर्स ने अनौंसमेंट की कि फिल्म अगले साल 14 एप्रिल को सिनेमा घरों में उतरेगी इंस्टाग्राम पर एक नए पोस्टर शेयर करते हुए आक्टर यश ने पोस्ट को कैप्शिन दिया हम 14 एप्रिल 2022 को सिनेमा घरों में उतरेंगे प्रशांत नील की डिरेक्टिट मूवी केजी एफ चाप्टर टू तो हजर अथारा में रिलीज होने पर फिल्म इंडस्ट्री में तूफान ला दिया था अब सब के नजर केजी एफ के दूसरे पार्ट पर है बॉलिवुट अभी नीता, संजेदत अगले पार्ट में उपोजिशन का रोल निभाते हुए नजर आएगे जब के एफ चाप्टर टू फिल्म, कंणड, तमिल, तेल्गू, मलियालम, हिंदी में रिलीज होगी फिल्म के रिलीज डेट में अलरेड़ी इतना लेट होने के बावजूद, फैन्स के एकसाइटमेंट में कोई भी गरावत नहीं आई है लेकिन ऐसा लगता है कि फैन्स KGF की दूसरी इंस्टॉल्मेंट में KGF के मेकर्स के तरफ से एक बड़े सर्प्राइज की होब कर रहे है हमें मिले मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक KGF 2 का फॉर्स्ट सिंगल दशैरा तक रिलीज होगा लेकिन इस बात की अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है अब ये देखने वाली बात होगी कि KGF 2 के मेकर्स फैन्स की डिमार्ड फुल्फिल करते हैं या नहीं KGF 2 से लोगों की क्या-क्या हुई दे है KGF 2 का लोग कितनी बेश सब्री से इंपजार करते है KGF 2 के डिले होने का क्या वीजन है नमस्कार दर्शको आप सभी का मैं बहुत-बहुत सवावित करते हैं मैं हूँ आपकी बोस्ट और दोस्ट सिमरंट गोवर आज हम बात करेंगे बॉलेवर की एक ऐसी मुवी जिसने रिलीज से पहले ही इन लोगों के तेलो किया जाएगा पांच भाशाओ में याने की तमिल, तेलेबू, मल्यालम और हुगी में यश ने इस फिल्म से लोगों का दिल चीट गिया था लोग इस फिल्म के दिवाने हो चुके थे और यश के भी अब इस फिल्म के रिलीज होने का बाक आ चुका है यहां दोस्तों, यह फिल्म पहले रिलीज होने वड़ी थी 23rd October 2020 को लेकिन COVID pandemic के चलते इस फिल्म की रिलीज वो पोस्पॉन कर दिया गया अभी हाली में ही 21st Jan 2021 को ही इनके फिल्मेकर्स ने बताया है अब यह फिल्म रिलीज होने जा रिखने 16 July 2021 को लेकिन आपको अब बतागों कि शायद इस फिल्म की रिलीज देट फिर से आभी बढ़ने वाली है लेकिन आज हम आपको एक ख़बर देने वाले हैं इस फिल्म के रिलीज देट पोस्पॉन होने की पास्टी है और जब तक यह फिल्म सिनेमा हॉल पे रिखने हो जाती है यह लोगों के लिए बहुत दूप्ता है कबर है और कुछ लोग इस decision से खुश भी है और कुछ निराश है कि KGF Chapter 2 के लिए salary कितने में बिके हैं KGF Chapter 2 के satellite rights इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लाश तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवान स्वागत है आपका Bollygraf Studios में साउथ स्टार यश की सूपर हिट फिल्म KGF Chapter 1 के मेगा सकसेस के बाद फिल्म का सेकेंड पार्ट यानि KGF Chapter 2 भी जल्द ही बड़े परदे पर रिलेस होने वाला है जी हाँ जब से इस बारे में अनाउंस्मेंट हुई है KGF के फैंस तो मानोख खुशी से जूम ही उठे हैं KGF Chapter 2 के रिलीस के लिए साउथ बेस जी चानल के साथ कुलाबरेशिन किया गया है KGF Chapter 2 के साउथ साटलाइट प्राइट जी कंडर, जी तेलगू, जी तामिल और जी मल्यालम को रिकॉर्ड की इमत पर बेचे गए है KGF Chapter 2 जब बनाई जा रही ही उस वक्त किसी ने उमीद नहीं किया था कि इस फिल्म को इतना अप अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा साट इस की साटलाइट प्राइट इतने कड़ोरों में बिकेगी रॉकी भाई यानि की इश ने इस फिल्म के लिए 15 करोर रुपे चार्ज किये थे लेकिन रॉकी भाई का कैरेक्टर इतना जादा फेमस हुआ कि KGF चाप्टर वन से जादा लोग रॉकी भाई के कारेक्टर को आज भी याद करते हैं इसी से खुश होकर रॉकी यानि की इश को 15 करोर की जगे 30 करोर का चेक लिया गया अब फिल्म के सेकेंड सीक्वल के लिए भी यश डबल चार्ज कर रहे हैं यश के बाद इस फिल्म में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का है तो वो है बॉल वुड़ अबिनेता संजय गत का जी हाँ संजय दत इस अपकामिंग फिल्म में अधीरा का कारक्टर प्ले करने वाले हैं जो की एक नेगटिव कारक्टर होने वाला है और अपने इस किरदार के लिए संजय दत ने करीब 9 करोर रुपे लिये हैं इस फिल्म से काफी सारी उम्मीदे हैं दर्शकों को और साथी मेकर्स को भी हम उमीद करते हैं कि जिस तरीके से दर्शकों ने केजियेफ के पहले भाग को प्यार दिया था उससे भी दुगुन्ना प्यार केजियेफ टाप्रे 2 को भी मिले KGF के पहले भाग को देखने के बाद ओडियंस के मन ये कई तरीके के सवाल है सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर KGF पर राज किसका होगा तो दोस्तों इन तमाम सवालों का जवाब आपको अपकमिंग फिल्म KGF 2 में मिल जाएगा बस खोड़ा और अधिजार और करना है फिल्म को लेकर ओडियंस के बीच इतनी इकसाइटमेंट और क्योसिटी है कि शायद इसी वज़े से KGF के चाप्टर 2 के सेट लाइट राइज को इतने महेंगे तरज पर बेचा गया है आप सभी कितने जादा उत्साहित हैं KGF चाप्टर 2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके सरूर बताएं किस ख़बर से चौके KGF फैंस क्यों हुआ मूवी का रीशूट ऐसे ही तमाम KGF से जुड़े सवालों के जवाबों को जानने के लिए अंति तक जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो में रॉकिंग स्टार यश की KGF चाप्टर 2 इन दिनों काफी सुर्खियों में है और आए दिन हम इसके बारे में कोई न कोई नई नियूज सुनते ही रहते हैं लेकिन हमें फिलहाल में एक ऐसी नियूज के बारे में पता चला है जिस पर शायद आपका विश्वास करना मुश्किल होगा क्योंकि ये नियूज आपके लिए काफी शौकिंग होने वाली है अब आप सोच रहे होंगे ऐसी क्या नियूज है तो चलिए देखते हैं आगे विडियो में नमस्कार मेरा नाम है निधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉली ग्राड स्टूडियोज में KGF चाप्टर 2 2018 की फिल्म KGF चाप्टर 1 का सीक्वल है आपको बता दें KGF की पहली फिल्म दुनिया भर में संसनी बन गई थी और इसे खूब पसंद किया गया था इस फिल्म में रॉकिंग स्टार यश एक बार फिर से लीड रोल में नजर आएंगे इस फिल्म में कंदर्ट सूपरस्टार रॉकिंग स्टार यश के साथ साथ KGF 2 में बॉलिवुड के सूपरस्टार संजैदत यानि हमारे संजी बाबा और बॉलिवुड की टिप टिप बरसा पानी गर्ड यानि की हमारी रवीना टंडन मुख्या भूमे काउं में नजर KGF 2 को अगले साल 14 एप्रिल को थीटर्स में रिलीस करने की अनौंसमेंट की गई है फिल्म लंबे समय से पोस्ट प्रोडक्शन के आधीन है और सभी को लगा फिल्म के शूटिंग कम्प्लीट होकर रैप अप भी हो चुकी है हाला की लेटेस्ट अपडेट्स ये इशारा दे रही है कि KGF 2 यूनिट ने बैंगलोर में एक फाइट सीक्वेंस की शूटिंग अभी पूरी की है ये वास्तव में KGF 2 फैन्स और वैलविशर्स के लिए एक शौकिंग निउस है क्योंकि सभी को लगा था कि फिल्म के शूटिंग पूरी हो गई है लेकिन ऐसा नहीं है KGF 2 के डिरेक्टर प्रशांत नील प्रशांत नील की सालार में चले गए और इस फिल्म की शूटिंग टेज स्पीड से आगे बढ़ रही है इस फैक्ट को देखते हुए ये एक वास्तविक आश्चर्य की बात है कि KGF 2 की शूटिंग अभी भी शूटिंग के स्टेज में ही है अब इस बात की पुष्टी तो खुद टीम के मेंबर्स ही रही सकते हैं लेकिन आप इस बात पर क्या सोचते हैं हमें नीचे लिए गए कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले आज की रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही बॉलेवुड जगत की अन्या ख़बरों के लिए जड़े रही हमारे साथ बॉली ग्राइट स्टूरियोज में क्यों भड़के KGF फैन्स? रॉकी भाई के कैरेक्टर के लिए यश थे दूसरी पसंद कौन था फिर रॉकी भाई के रोल के लिए पहली पसल KGF चाप्टर वन वास्तव में इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की एक बैंचमार्क फिल्म बन गई है इस बीच हर गुजरते दिन के साथ फांस के बीच KGF चाप्टर 2 को लेकर एकसाइटमेंट बढ़ती ही जा रही है नमस्कार मेरा नाम है नीधी ठाकुर और स्वागत है आपका बॉली क्राइट स्टूरियोज में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KGF 2 से जुड़े कुछ ऐसे रास के बारे में जो ना तो आपने सुने होंगे ना आपने सोचे होंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को प्रशांत नील की KGF सीरीज ने अब तक अपनी एक अलग दुनिया बना दी है जिसे KGF 2 के ओफिशिल टीजर की दुआरा सेट किये गए रिकॉर्ड से आसानी से पता लगाया जा सकता है रॉकिंग स्टार यश एक पैन इंडिया अक्टर बन गए हैं वहीं प्रशांत नील की काउंटिंग अब A-Listed Directors में होने लगी है इसके अलावा KGF Chapter 1 के माध्यम से आक्टिंग की शुरुआत करने वाले गरुन अब साउथ फिल्म इंडिस्ट्री के पेमस अक्टर्स में से एक है वियर्स को फिल्म की सिनेमेटोग्राफी और उसकी प्रजेंटेशन का होनर सबसे ज्यादा अट्रेक्ट करता है KGF के सिनेमेटोग्राफर गुवन ने भी फिल्म के लिए बड़ा पेमेंट पाकर पॉपुलारिटी हासल की जहां सभी फान्स KGF को अपडेट का भी सब्री से इतजार कर रहे हैं वही फान्स इस फिल्म का निर्मान से जुड़े हर पहलू पर नजल रखे हुए हैं नहीं रही और जिसके लिए उन्हें बाद में पच्चतावा भी हुआ कार्दिक ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक पिक्चर शेर की जिसमें लिखा था रॉकिंग स्टार यश नहीं ये मंचू विश्नु थे प्रशांत नील ने पहले मंचू विश्नु को KGF सुनाया लेकिन उन्हें स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई और उन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया और उन्होंने पोस्ट को कैप्शन दिया तेलगो फिल्म इंडस्ट्री के करीबी सूत्रों से सुना कि विश्नु मांची नहीं कहा है अगर सच है तो मैं दोहराता हूँ इसमें 0% सच्चाई है प्रशांत अब तक विश्नु से एक बार भी नहीं मिले हैं हाला कि बाद में उन्होंने माफी के नोट के साथ त्वीट को हटा दिया मिसलीडिंग इंफरमेशन से रिलेटेड कोई भी ओफिशिल कन्फरमेशन या क्लियर एंस नहीं आया कई यूजर्स ने सिनमाट्रोग्राफर को फटकार भी लगाई यहां तक कि ये भी क्लियर नहीं है कि यश्के बजाए रौकी भाई के किरदार के लिए अभिनेता विश्णू पहली पसंद थे या नहीं या क्या तेलगू अभिनेता ने ऐसा कोई बयान दिया भी था या नहीं हाला कि misleading information शेयर करने के लिए माफी मांगने के बाद कई लोगों ने कार्थिक की तारीफ भी की एक interview में प्रशान्त ने खुलासा किया था पैन इंडिया मार्केट के लिए सबसे पहले आपको एक बड़े बजट और एक बड़े स्टार की जरूरत होती है इसलिए यश आटोमाटिकली इस प्रोजेक्ट में शामिल हो गए मैंने उनकी फिल्म में पहले देखी थी और मैं उनका फैन था इसलिए जब आप किसी अक्टर के फैन होते हैं तो उनके साथ काम करना असान होता है इसलिए इन ही सभी पहलूँ पर विज़ार करते हुए ये कहा जा सकता है कि तेलगू आक्टर विश्णू के बारे में इन्फरमेशन मिसलीडिंग थी और यश केजियेफ के लिए पहली पसंद थे तो आप बताईए क्या आप तेयार हैं एक बार फिर से रौकी भाई का चलवा देखते के लिए हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में इस शीज का आंसर जरूर बताएं और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेर और कॉमेंट करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले क्या पोस्ट कर रही है अपने सोशल मीडिया पर नमस्कार दोस्तो वेलकम टू बॉलिगरार स्टूडियो और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट पंखुरी दोस्तो किसी भी स्टार के बारे में अगर कोई लेटिस्ट इंफरमेशन चाहिए तो उसका सोशल मीडिया खंग यहां तक कि बड़े-बड़े प्रिजेक्ट्स के प्रमोशन भी सोशल मीडिया पर अराम से हो जाते हैं इसलिए आज के जमाने में सोशल मीडिया को एक वरदान माना जा सकता है जिसके बिना शायद से लोगों को अपनी जिंदगी में थोड़ी कमी महसूस होगी तो आईए हम लोग आज बात करते हैं इसी टॉपिक पर बात करेंगे के जिफ्टू के स्टार कास्ट और उनकी सोशल मीडिया अक्टिविटीज पर तो जिन स्टार्स की यहां बात करी जाएगी वह हैं अपकमिंग मूवी के जिफ्टू के स्टार्सू के जो कि आजकल सोशल मीडिया पर काफी अघटिव दिख रहे हैं अपकमिंग मूवी के जिफ्टू को प्रमोट करने के लिए शुरुवात करते हैं यश से, तो यश आज कल काफी time अपनी फैमिली के साथ बिता रहे हैं यश ने हाल ही में अपने चोटे-चोटे बच्छों के साथ अपनी फोटो पोस्ट की थी जहां पर कुछ ऐसा देखने में लग रहा था कि यश अपने बच्चों की बात काफी ध्यान से सुन रहे हैं जो कि काफी क्यूट लग रहा था यश अपनी बेटी से बहुत जादा प्यार करते हैं और इसलिए उन्होंने डॉर्टर्स जे के दिन अपनी बेटी के साथ पिच्चर शेयर करते हुए लिखा मैं तुम्हें पूरी जिंदगी बात करते हुए सुन सकता हूँ तुम मेरे दिल का एक अनमोल टुकड़ा हो यश अपनी फैमली को कभी भी अपना प्यार दिखाने में नहीं जी जगते यश जोरो शोरो से फिल्म के प्रमोशन में भी लगे हुए हैं और इसलिए वो काफी फ्रीकुंटली के पोस्टर्स शेयर करते रहते हैं सोशल मेडिया पर ताकि लोगों में पोस्टर्स को देख कर के जिफ्रू के एकसाइटमेंट बनी रहे अगर दूसरी और बात की जाए संजेदत की तो संजेदत ने अपने डेब्यू एक्सपो की पिक्स भी डॉप की थी हाली में और उसके साथ साथ ही अपने एक अडविटीजमेंट से भी रिलिजेट पोस्ट शेयर किया जो की था विलन पर्फियूम का संजेदत हमेशा से ही गांधी जी को अपना इंस्पिरेशन मानते हैं इसलिए उन्होंने गांधी जयनती पर गांधी जी वाले एक पिक्चर भी शेयर की थी और कैप्शन में लिखा उस इंसान के लिए जिसने हम सब को सिखाया साथ ही संजद अद्भी केज अफ्टू की प्रोमोशन के लिए पोस्टर शेयर करते रहते हैं और कॉमेंट सेक्षिर में भी फैन से इंटराइट करते हैं इसके साथ ही रवीना टंदन की बात करें तो वो आजकर अपने शेडियूल के चलते अपना टाइम फैशन मॉरेलिंग में दे रही है उन्होंने कई सारे पोस्ट शेयर किये हैं जिसमें वो सेट्स पर रेडी हो रही थी या फिर अपना फोटो शूट करा रही थी रवीना ने अपने हैर में भी एक चेंज किया है जिसके पेगुनों ने इस्टेग्राम पर शेयर की है रवीना अभी अपने सोशल मीडिया अक्टिविटीज में केजिफ्टो को प्रमोट करते हुए भी दिख रही है और वो फ्रीकुंटली केजिफ्टो के टीजर या पोस्ट या स्टोरीज डालती रहती है श्रीनी धी अभी अपने काफी टाइट शेडूर के वज़े से सोशल मीडिया थोड़ा अक्टिव नहीं है लेकिन वो जब भी सोशल मीडिया को टाइम देती है तब वो केजिफ्टो के बारे में लोगों को कन्वे करना नहीं भूलती तो ये है केजिफ्टो की स्टार कास्ट की कुछ लेटिस्ट सोशल मीडिया अक्टिविटीज अगर आप और कोई नई अपडेट इन स्टार्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें अप्रोच कर सकते हैं इस मुवी के रिलीज प्रोसेस में आगे क्या होता है और ऐसी ही मुवी से जुड़े लेटिस्ट अपडेट के लिए फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजे बॉली ग्राट स्टूडियोज को और क्या के जिए फटू में हमें इस बॉलिवुद सिंगर कभी एक सौंग सुनने को मिल सकता है हाई एबरिवान और वेल्कम अगान तो यूट्यूप चानल बॉलिग्राट स्टूडियोज और मैं हूँ आपके साथ अनुश्का त्यागी तो चलिए शुरू करते हैं आज क इस वीडियो को जो कि बेस्ट है एक अपकमिंग आक्शन त्रिलो मूवी यानि की के जिए टू पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं टॉल वर इंडास्टिक की आने वाली नेक्स्ट बादशाह यानि की यश्च और उनकी मुच अवईड़िट मूवी के जिए टू की तो ये भीड देखते ही देखते इतनी बढ़ गई कि सिक्यारिटी को आना पड़ा उनकी घर के बहार और दोस्तो तब जाकर ये मैटर कहीं शान्त हो पाया पर दोस्तो कि आप जानते हैं कि केज एफ टू में हमें इस आक्ट्रस का एक तामी अपीरिंस देखने को मिल सकता है औ और दोस्तो जरूर उनके होने से इस मूवी को काफी ज़्यादा ही होगा क्योंकि अनुशकर शाप्टी टॉलिवर्ड की सबसे पेमिस और हाइस पेड़ आक्रस में एक हैं और दोस्तो साथ ही इस मूवी में उनके होने से फांस का इंप्रस्ट फिल्म के लिए और को मिल सकती है पर दोस्तों अभी सिंदी उसको लेकर कोई ऑफीशल स्टेट्मेंट सामने नहीं आई है पर ऐसा होने के चांसे लग रही है अगर हम बात करें कि आखिर पॉन है वह फेमस बॉलिवुद सिंगर जो स्मूवी में कुछ सॉंग्स को गाते हुए नजर आ सकते हैं दोस्तों कुछ खबरों के अनुसार इस मूवी में हमें शंकर महादेवन की आवाद सुनने को मिल सकती है और उनके सॉंग्स को केज़ेफ 2 में सुनने के लिए हर कोई बेसबरी से इंतिजार कर रहा है पर दोस्तों अब ये देखने लायक होगा कि क्या फांस की दिमांड प केज़ेफ 2 का एंकाउंटर सीन शूट रॉकी और अधिरा ने क्या सच में हाथा पाई की रवीना का कैसे जुड़ा है फाइट सीन से कनेक्शन नमस्कार दोस्तों आप सिबका बहुत-बहुत स्वागत है बॉली प्राय स्टूडियोस में और मैं हूँ आपकी होस्त बहुत सारी पुलिस जो की रॉकी का फिल्म में एंकाउंटर करने के लिए शामिल होंगे सीन पर पहुंचने से पहले आपको बता दे कि प्रशान नील की आने वाली फिल्म के जिए चाप्र दूर एक एक्शन स्रुलर फिल्म है लेकिन को भी फिल्म धंबाकेदार एक्शन हाथा पाई के विना बैतर एक्शन स्रुलर कैसे हो सकती है हां तो अब बात करते हैं इस फिल्म के एंकाउंटर सीन की ग्याश के एंकाउंटर से पहले इसमें लडाई दिखाई जाने थी जो की रॉकी और अधिरा के बीच थी अब किसी भी एक्शन सीन को रियल दिखाने के इसका परिणाम ये हुआ कि शूट के दौरान सभी को काफी खरोचे आई लेकिन ये एक पॉफेक्ट शॉट बन गया फिल्म के डिरेक्टर प्रशांत नीन इस सीन के बारे में कहा ये मज़ेदा सीन था याश और संजे इस सीन के एनरजी को तराशने के लिए बेहद ओपन ये पहली बार हुआ जब याश और संजे का अमना सामना हुआ मैं इस सीन को वासिक बनाना चाहता था इसलिए मुझे याश और संजे को ये आजादी देनी पड़ी कि वो एक दूसरे को मार सकते हैं बेशक अपने हाथों को थोड़ा ट्राइट करके वरना इन दोनों में इ एक एंगल रमिका सेन यानि की रवीना टेंडन का भी जुड़ा था जो फिल्म में एक राजनेता की भूलिका में नजर आने वाली हैं इसमें रमिका ने यश को मारने के लिए आदेश दिये हैं जो हमें इसके तीजर में देखने को मिला लेकिन इस बात में कितनी सचाई है और कितना जूट यह आपको जल्दी पता रज़ जाएगा और वो कैसे जाहिर है हमारी वीडियो देखकर तो जुड़े नहीं हमारे चानल के साथ सब्सक्राइब कीजे बॉलिक्राइब स्टूडियोस को कितने में बिके हैं केजी अफ चाप्टर टू के साटलाइट राइट इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूगी हमारे इस वीडियो में तो लाज तक बने रहे हमारे साथ स्वागत है आपका बॉलिक्राइब स्टूडियोस में साउथ स्टार यश की सूपर हिट फिल्म केजी अफ चाप्टर वन के मेगा सक्सस के बाद फिल्म का सेकंड पार्ट यानि केजी अफ चाप्टर टू भी जल्द ही बड़े परदे पर रिलेज होने वाला है जी हाँ जब से इस बारे में अनाउंस्मेंट हुई है केजी अफ के फैंस तो मानोख खुशी से जूम ही उठे हैं केजी अफ चाप्टर टू के रिलीज के लिए साउथ बेस जी चानल्स के साथ कुलाबरेशन किया गया है केजी अफ चाप्टर टू के साउथ साटलाइट ड्राइट जी कंडर, जी तेलगू, जी तामिल और जी मल्यालम को रिकॉर्ड कीमत पर बेचे गए हैं केजी अफ चाप्टर टू जब बनाई जा रही थी उस वक्त किसी ने उमीद नहीं किया था कि इस फिल्म को इतना अच्छा रिस्पॉंस मिलेगा, साथ इसकी साटलाइट ड्राइट इतने कड़ोरों में बिकेगी रौकी भाई यानिकी यश ने इस फिल्म के लिए 15 करोर रुपे चार्ज किये थे लेकिन रौकी भाई का कारेक्टर इतना जादा फेमस हुआ कि KGF चाप्टर वन से जादा लोग रौकी भाई के कारेक्टर को आज भी याद करती हैं इसी से खुश होकर रौकी यानिकी यश को 15 करोर की जगे 30 करोर का चेक दिया गया अब फिल्म के सेकंड सीक्विल के लिए भी यश डबल चार्ज कर रहे हैं यश के बाद इस फिल्म में सबसे बड़ा रोल अगर किसी का है तो वो है बॉल वुड अबिनेता संजेदत का जी हाँ संजेदत इस अपकाविंग फिल्म में अधीरा का कारक्टर प्ले करने वाले हैं जो की एक नेगटिव कारक्टर होने वाला है और अपने इस किरदार के लिए संजेदत ने करीब 9 करोर रुपे लिये हैं इस फिल्म से काफी सारी उम्मीदे हैं दर्शकों को और साथी मेकर्स को भी हम उमीद करते हैं कि जिस तरीके से दर्शकों ने केजियेफ के पहले भाग को प्यार दिया था उससे भी दुगुन्ना प्यार केजियेफ चाप्टर 2 को भी मिले केजियेफ के पहले भाग को देखने के बाद और्डियंस के मन में कई तरीके के सवाल है सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि आखिर KGF पर राज किसका होगा तो दोस्तों इन तमाम सवालों का जवाब आपको अपकमिंग फिल्म KGF 2 में मिल जाएगा बस थोड़ा और अंतिजार और करना है फिल्म को लेकर ओर्डियंस के बीच इतने excitement और curiosity है कि शायद इसी वज़े से KGF के chapter 2 के satellite rides को इतने मेहंगे तरज पर बेचा गया है आप सभी कितने जादा उतसाहित हैं KGF chapter 2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके सरूर बते हैं फिल्म मेकिंग के क्या है खास किस से कितना टाइम लगा मूवी को बनाने में फिल्म मेकिंग की किस चीज में लगा सबसे जादा वक्ते हैं वशकार दोस्तों बहुत-बहुत स्वाकत है आप सब का बॉलिग्राइट स्टूडियोज में और मैं हूँ आपकी होस्ट पंक्फरी अगर हम सभी इंडियन सिनमा में अब तक की चॉप सकसेसफूल ब्लॉकबस्टर फिल्म की बात करे तो काफी सारे आइक ओनिक मूवी में ख्याल आता है आपकी राय में कौन सी हो सकती है अब तक कि सबसे commercially successful film हमें comment section में बताईए एक super successful film जिसने अपनी film making में बाव बली को भी पचार दिया वो है world famous कनड़ा movie KJF KJF एक blockbuster film है जिसने अपनी amazing film making से सब का दिल जीता पर दोस्तों क्या हो सकती है KJF film की making के बारे में अंसुने किस से इस video में हम आपको KJF movie से making से related कुछ interesting facts बताएंगे तो जुड़ रही है हमारे साथ इस film की making पाँच अलग-अलग languages में हुई है Canada, Tamil, Malayalam, Hindi और Telugu यही नहीं के KJF ऐसी पहली कनड़ा movie बनी जो पाकिस्तान में भी release हुई हो दोस्तों आपको जानकर बहुत हैरानी होगी इस film को बनने में पूरे 4 साल का वक्त लगा था गर हम film के last shot की बात करें तो film के last shot में हजार लोग थे फिल्म के set के बारे में बात की जाए तो shooting के दौरान film का set दो बार भारी बारिश strong winds के वज़े से गिर चुका था इससे दो बारा rebuilt किया गया और shooting resume हुई film में काफी तरीके से special effects भी यूज हुए और film को special effects के लिए national award भी मिला था shoot locations और set design में भी काफी details के साथ film makers ने काम किया film का initial budget 80 करोड था पर film ने 250 करोड की कमाई की जिससे film को भारी amount में profit हुआ film के set से लेके script तक हर चीज डिजाइन करने में पूरे 3 साल लग गए थे दोस्तो आप हमें comment section में बताई है कि के जिफ के बारे में आपने जो इस वीडियो में सुना उसमें से क्या आपने पहले सुन रखा था और क्या बात आपको बिल्कुल खास लगी उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो इसे like और share कीजे और Egypt 2 को देख टाइम फांस को किस चीज का ध्यान रुखना चाहिए और क्योंकि Egypt 2 में कुछ चीजे नोट करने वाली है Egypt 2 में क्या हो सकता है नया दोस्तों इसी बहुत सारी फल्में होती है जो की होती तो काफी फेमस है लेकिन उनमें कुछ ऐसे चीजे दिखाई जाती है जिनसे फांस काफी इंफ्लिएंस हो जाते हैं और उनको फॉलो करने का मन बना लेते हैं आज आक्टेव और्डियंस हमें इस ध्यान में रखना चाहिए कि यह चीजे से फेक इंफ्टेमिंग फीस हैं जिनने फॉलो करना बलकर ही गज़त है दोसे बात पर हम आपको बताते हैं एक न्यू अपकमिंग मूवी के बारे में जिसका फर्स पार्ट बहुत ही सक्सेस्फुल हुआ था और दोस्तो दूसरे पार्ट से भी यही उमीद करी जा सकती है लेकिन इस मूवी के फर्स पार्ट में की 6 सीन्स हैं जिनने दूसरे पार्ट में अगर दुबाढरा रिपीट करा जाए तो फांस उन्हें देखकर प्लीज इंफ्लूएंस ना हो तो दोस्तों जिसमुवी के हम बात कर रही है वो है दोस्तों आतारे दोस्तों यह मूवी प्रिडूल की जाएगी विजय के द्वारा। तो ये है इस मूवी के स्टार कास्त्म प्रिवू। आप दोस्तों आजाते हैं इस बात पर केज अप 1 में ऐसे कहों से सोशियोलचिकल अनपीली मॉमिन्स थे जिन दो केज अप्रम बल्कुल भी रिपेक्ट नहीं करा जाना चाहिए कहा चाहे तो केज ये बन बाके में ही एक अमेजन मुवी थी लेकिन दोस्तों इस मुवी में दिखाए गए में लीड काफी जादा अलकोहॉल और सिक्रिट अकर जमशिन करता था जिसको देख कर जादो तर लोगन स्पेशल यूट पर असर कर सकता है इमाजन करिए आप एक ऐसी मुवी को विटनेस कर रही है जो कि एक ब्लॉग बिस्टर है जिसमें काफी गूल स्टार है और वो स्टार बहुत जादो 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 जाएंगे इसको जवाब है हाँ दोस्तों कुकि आजकल हर कोई शॉफट चाहता है और दोस्तों दिखना चाहता है तो सब को ऐसा ही लगेगा कि ड्रिंग अन्समोक करने से हम शायद कूल लगेंगे और दोस्तों हो लोग इससे अडॉप्ट कर सकते हैं वैसे Indeed Rocky Drink and Smoke करते हुए काफी कूल लगता था लेकिन दोस्तों प्लीज इसे लोग एक entertainment पीस की तरह ही ले और उसे influence होने की कुछ बिल्कुल भी ना करें KGF मुवी कुछ unrealistic street fight sequence भी दिखाए गए थे जिनको दोस्तों लोग ethically incorrect नहीं सकते हैं इसी बात पर अपने time पर डूस कर देना मुवी के fight scenes को personally try करने से fans को बचना चाहिए बले ही मुवी में ऐसे fight scenes दिखाए जाते हैं लेकिन दोस्तों ये सब expert की supervision के अंडेम होते हैं कि दोस्तों ये कुछ चीज समझने चाहिए और ऐसे scenes को फॉपी नहीं करना चाहिए और दोस्तों इस movie को जी भर कर अपने support देना है KGF 2 वैसे एक बहुत सारी नहीं करेक्टर सान बहुत ही बड़ा plot twist कुद मिले कर आ रही है जिसे fans देखने के लिए काफी excited fans देखेडा श्रीदी शेटी को Rocky के नाम से फिल्म की popularity ने film से जोड़े कलाकारों की जिन्दगी कैसे बदल डारी क्या KGF का न्यू सिंगल जल्दी रिलीज होगा रॉकिं स्टार यश अभनित KGF चाप्टर 2 बहुतिक्षत फिल्मों में से एक है KGF चाप्टर 1 भारती सिनवा की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बनकर उगरी है और ऐसी उगरी की तीन साल बाद आज भी लोगों के लबों पर रॉकिं भाई का नाम और यश और शी देशटी की मुख्य जोड़ी सहित इससे जोड़े अभिने ताज रात और आज स्टार्डम की ओर बढ़ गए नमस्टार दोस्तों स्वागते आप समी का बॉलिवराट टूर में मैं हूँ आपकी होस्त और दोस्त शुती और आज देकर आई हूट दारेक्ट अप्रशान्त नील की अरकमिक फिल्म के दिये चाप्टर टू से जोड़ी हुई कुछ इंफ्रेस्टिक बात है यश को बियर्ड ओय से लिकर घाडियों और दूस्ती अपिरोल्स का ब्रांड मैस्टर बना दिया गया तो अप्पी डेवियों सही वागा ही पाने वाली श्री निधी को तमल सुपस्टाव विक्रण के साथ नेक्स्ट फूबली दोनों अहीनेयताओ को रोकी भाई और रिना देसाई को उनकी चित्रट के लिए फ्यार किया गया था फैंक को यश चुंत्र श्रीणधी के बीच रभर्ष स्टी काफी पसंद आ रही है रोकी भाई और रीना ने साई की रूप में दोनों के वीच हुई प्यार भाई नों जोप में दर्शकों का तिल जीतिया फैंक दोनों को फिर से बड़ी परड़ी पर देखने का वे सब्रीज इंतजार कर रहे हैं के निर्माता उन्हें प्रिष्ण साल के इजिप चाप्र 2 से श्री निदी का फर्स लुप उनके जनन दिन पर शेयर किया था उसे काफी पसंद किया गया था यह जिसके निदेशक प्रशान के लिए टूइट किया क्या प्यार और प्रूरता वो इकुस्ट कर सकते हैं हमारी रीना श्री निदी को जनन दिन की बहुत बहुत छब काम आए हैश्टाइग हैपीबर्देश्री श्रीभी शेटी हैश्टाइग केजियर चाप्टर टू तस्वीर में श्रीदी को फुन के पहली भात में अपने शांदार वेस्टन लुक से अलग बीसी लुक में देखा जा सकता है वो काले और बोल्डिन रंकल लेंगा पहने नजर आ रही है और उनके बाल कंधी तक नजर आए इसके फैन्स को इस साल श्रीदी के कायतर के बारे में नई अम्जेट के उमीद है हलाकि निर्माताओं ने केवल श्रीदी की एक कस्वीर शेयर की और इसे कैप्शन दिया हमारी दी ना श्रीदी शेटी को चलने की बहुत गौचप कामना है इस बीच फैन्स अभी भीश्रीदी के फर्स लुक को लेकर ओवेल्ज है और लगतार पोस्टल पर कॉमेंट कर रहे है पोस्टल पर एक फैन ने लिका अब हमारे रॉकी भाई का क्या होबा वहीं एक अन्य फैन ने कॉमेंट किया क्या हम रीन और रॉकी के बीच यूगल गीत क्यों मीद कर सकते हैं कंड़ ओरिजिन की फिल्म केजिफ चाप्टर वन ने देश के विभिन राज़वे लैंगविज और कल्चुरल बार्यूर्स कुरू तोचते हुए फिल्म फ्रेमियों को मैस्मराइज कर दिया केजिफ बन की निर्माताओं ने कंड़ में केजिफ के लिए दीवान ही जंगल की आग तरब फैलने के बाद फिल्म को अन्य भाशाओं में डब करना पसंद किया फैंज आकी लब्तों को जला रहे हैं जिसका अंदाजा केजिफ चाप्टर वन की बढ़ती फ्रत्यशन से लगाया जा सकता है व्रॉकिंग स्टार याज जो नौट इंडियन में तनी पॉपिलर नहीं थे अब इननी वेज में भी घरेलू नाम बन गए है के जिस चाप्टर वन के साथ वो पॉपिलारिटी बढ़ी और उसकी बीवानगी ने सीमाओं को पार कर लिया तो कि निर्माताओं द्वारा अभिकारेक्ट टीजर को रूलीज करने के बाद क्लिया है और अब तक इसने कई वर्ड वॉर्ड रिकॉर्ड भी तोड़े है ये सिर्फ यश ही नहीं थे लेक अखर्ट ये देश क्रिशान्ती, गड़ोड और कई अन्य पांत्रों ने भी बड़े लेवल पर पॉपिलारिटी हासल की है कहानी, micro sequence, very energetic action, background sport, गाने, सभी भाशाओं में unique hair, style, grooming style, costumes, shooting style और अन्य सभी चीज़े काफी दमदार थी ये कहना गलत नहीं होगा थी KJV1 का कल्ट क्लासिक बन रही है और Walking Star KJV Chapter 2 के साथ Worldwide अपनी छाप चोड़ने की रापर है जो 14 अपरीन 2022 को रुलीज होने वाली है अगर रिपोर्स की मारे तो मेकर्स जल से जल KJV Chapter 2 के पहले सिंगल की घोशना करेंगे KJV की संगीत की दुमिया में रॉकी भाई के साथ सवारी करने के लिए फैन्स काफी उपसाहित है अब देखना काफी बिल्चस होगा की शूटिंग लोकेशन से जुड़ी की डीटेल्स क्या होने वाला है KJV 2 का क्लाइमिक्स इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लास्त तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवन स्वागत है आपका बोलीग्राथ स्टूडियोस में दोस्तों आज एक बार फिर बात करने वाले हैं फिल्म केजीएफ के अपकमिंग चाप्टर याने की चाप्टर 2 के बारे में जैसे कि आप सबको पता ही है कि केजीएफ चाप्टर 1 2018 में रिलीज हुई थी और वर्ल्ड वाइड एक ब्लॉक्बस्टर फिल्म साबित हुई थी यही रीजन है कि इसका चाप्टर 2 सभी अपकमिंग मूवीज के लिस्ट में इस फिल्म से साउथ फिल्म इंडस्टरी के आफ्टर यश को भी सिनमाटिक फैन से काफी रिकॉर्गनाजेशन मिली और अब उनके गिंती एक रेजिंग सूपर स्टार के तौर पर की जाती है तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म के जीएफ 2 के शूटिंग लोकेशन के बारे में जब से के जीएफ चाप्टर 1 रिलीज हुई और खबरे आई कि के जीएफ चाप्टर 2 भी जल्धी आने वाली है सभी फान्स के मन में एक ही सवाल था कि आखिर कौन सी है वो लोकेशन जहां पर के जीएफ 2 की शूटिंग चिल रही है तो आपको बता दे मार्श 2019 में ही फिल्म का पहला शूटिंग सीक्वेंस हाइदराबाद में शूट किया गया था जो अगले कुछ महिनों तक चला लेकिन उसके बाद मार्श 2020 में ही कोविट 19 के लॉकडाउन की वज़े से सिरूख दिया गया और उसके कुछ ही महिनों बाद यानी ओगस 2020 में बैंगलॉर के कटिवारा स्टूडियो में फिल्म को रिज्यूम किया गया बैंगलॉर के फेमस कुलार गोल्ड फील्ड में भी फिल्म के कुछ इन्पॉर्टन सीन्स की शूटिंग हुई है KGF2 के शूटिंग लोकेशन्स का सबसे बड़ा हाइलाइट पार था गोवा का दूद सागर वाटरफॉल्स जी हाँ इस जगे पर यश के कुछ धमाकिदार आक्शन स्टन्स की शूटिंग हुई है और जो इस फिल्म के सबसे अमेजिंग आक्शन सीक्विन्स के तौर पर माना जा रहा है जी हाँ बता दे दूद सागर वाटरफॉल्स इंडिया की सबसे खूप सूरत और एक्जॉटिक लोकेशन्स में से एक है और उस लोकेशन पर शूट किया गया है यश का खतरनाग आक्शन स्टन्स कितना थ्रिलिंग होने वाला है हम इस बात का अंदाजा सिर्फ बातों से ह लगा सकते हैं जल्दी फिल्म रिलीज होने वाली है हम जानते हैं आप सभी सबकमिंग फिल्म के लिए बेहद उत्सुख हैं दोस्तों किसी भी फिल्म का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है फिल्म का क्लाइमेक्स स्पेशली जब फिल्म एक आक्शन थ्रिलर हो के फिल्मेकर्स कभी अपनी फिल्म के क्लाइमेक्स को रिवील नहीं करना चाहते लेकिन मज़े की बात तो यह है कि हम आपको के जी फिल्म के क्लाइमेक्स की कुछ खास बात ही बताने जा रहे हैं बता दे फिल्म के क्लाइमेक्स की शूटिंग के लिए एक सूपर एक्सपे आज तक का सबसे एक्सपेंसिव एक्षिंस होने वाला है जो आप कई में ओर्डिन्स को सप्राइज कर देगा। प्रीकुल की सफलता के बाद उनकी अपकमिंग पॉपलर फ्लिक के लिए अक्टर को निर्माताओं से एक बड़ी राशी मिल रही है। प्रशन ने भीड को आकशित किया लेकिन ये सिर्फ साउथ या भारत तक लिमिटर नहीं था। स्टार को एक थीयर्च को बिजनस से प्रॉफिट शेरिंग देने के लिए भी सहमत हुए है। दूसरी और के जिएफ के डारेटर प्रशांत दील प्रभास अभीनेता फिल्म सलार में व्यस्ते हैं। और अलु आरजुन और जूलियर इंटियार के साथ साथ रांच रण के साथ अपनी अगली फिल्म के लिए कमर कस रहें। नवीन दब रिपोर्टर के अनुसर कन अडभीनेता अगली बार एक सीशक वाली फिल्म में दिखाई देंगे। इतना है नहीं। राइटर ने अभी से अपनी एक नई फिल्म बगीरा का पोस्टर जारी कर सब को एकसाइटेड कर दिया है। इस फिल्म को खासियत है कि इसमें प्रशांत नील अपनी डेबीटिट फिल्म के अभीनेता और बहनों इश्री मुर्ली के साथ अपना तीसरा कोलाबरेशन करने रहे है। KGF2 के डारेक्टर प्रशांत नील की पहली फिल्म उग्रम थी जिसकी सी फलता के बाद इसका अगस्तिया नाम से सीकुल बनाया गया। नए रिपोर्टर के नुसार KGF2 यश अपनी पतनी राधिका पंडित के साथ दुबाई गये हुए हैं और कुछ क्वालिटी टाइम में इता रहे हैं। पर घने बाल होते हैं। KGF1 के बाद फैन्स यश के लुक और रवाई के तो नायक शेर से कर रहे हैं जो परिणामों की चंता की ये बिना निडर होकर जंगल में घूमता है। पेशल को पकड़ो। हम चार फिल्म इंडस्ट्री तेलगू, तमिल मल्यालम और कंड़ का जश्ट मनाते हैं और इसके सबसे बड़ी सितारे के लिए एक टोस देते हैं। वो जिन्होंने पूरे भारत में पॉपिलारिटी गेंग की है येश। येश संजयदत, रवीनाटन, नर्शीजी, शैटी, अभिनित, के एज़िफ चाप्टर 2, पोच ओओडर अप्रेल 2022 को रिलीज होने वाली है। येश संजयदत के साथ भिटते हुए दिखाए देंगे जो वोले नदीरा का किंदाने भारे हैं। इसके रावा रवीना को भारत की प्रधान मंत्री रॉमिका सीन की रूप में देखा जाएगा। नमस्कार, मेरा नाम है निधीठा कुल और स्वागत है आपका बॉली ग्रैट स्टूडियोज में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KGF चाप्टर के लीड केरेक्टर रॉकी भाई एके ए रॉकिंग स्टार यश की नई अचीव्मेंट के बारे में। रॉकिंग स्टार यश की बढ़ती पॉपलारिटी ने उन्हें सौब भाग्य दिलाया है फेमस मैगजीन फॉब्स में फीचर होने का। आपको बता दें, फॉब्स मैगजीन हफ़ते में दो बार शपती है और अकसर ये फिनांस, इन्वेस्टिंग और मार्केटिंग टॉपिक्स पर अर्टिकल्स पेश करती है। लेकिन इस बार वे पूरी तहा से फिल्मों और उनके सूपर स्टार्स पर ध्यान केंद्रिक करके अपने एन्वल एडिशन को एक एंटोटीन्मेंट तच दे रहे हैं। लेकिन ये जानकर खुशी होती है कि उन्होंने साउथ इंडिया में चार इंडस्ट्रीज तेल्गू, तमिल, मलियालम और कन्नेड में सुर्खियों को सेमित कर दिया है। जैसे कि भारत इस बार फॉब्स पर साउथ से इपनी सलेब्रिटीज का ज़स्न बना रहा है क्योंकि मैगजीन के कवर पेज पर नजर आए केजियाफ के रॉकी भाई, यानि हमारे रॉकिंग स्टार यश। ये वाके ही केजियाफ फैन्स के लिए एक प्राउट मॉमेंट है। आपको बता दे, रॉकिंग स्टार यश। साउथ इंडस्ट्री के पहले ऐसे सेलेब्रिटी हैं जो इस लिस्ट में शामिल हुए हैं। प्लॉइंग का अंदाजा लगा सकते हैं कि फोटो छपने के साथ साथ वाइरल भी हो गई है। अक्टर ने एक ब्लाक कलर के सूट में स्टाइलिश लुक दिया है। जहां उनकी धिक बियर्ड उनके लुक को और भी ज्यादा अट्रैक्टिव बना रही हैं। वहीं वे देख रहे हैं जो किसी भी लेडी को उनके प्रती अट्रैक्ट कर सकती है। फॉब्स की कवर मैगजीन पर पोस देना कोई एजी काम नहीं है और ये उनकी पॉपलारिटी के प्रमान के रूप में कार्यार करता है। इस बीच उनकी बेटी मीरा के साथ उनकी रीसिंट पिक् होने वाली थी लेकिन अपडेट बढ़ा कर 14 एपरिल 2022 कर दी है। आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको हमारी ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और बीन अटेंन को साथ की फिल्मों को करने में मज़ा। या खास होने वाला है संजदत के के सब्सक्राइब कर रहे हैं के जिब चाप्टे टू का वो भी बेसब्री से दोस्तिं प्रजाब कर रहे हैं। संदरत ने जिब झाप्टे टू में अपने किर्दार अधिरा के बारे में बात करते हुए कहा अधिरा मेरे द्वारा निभाया जया अब तक का सबसे प्रेजी कड़ार है। ये वाइकिंग से प्रेरित निदर की शाली और निर्मम है अधीरा बनने के लिए बहुत सारी शाली रिखते यारियों की जरुरत थी लोग अपनाने के लिए मेकप में लग भग देर घंटे का वक्त लगता था साथ ही किरदार में डलने के लिए मान से तोर पर बहुत सी तैयारिया करने पड़ती थी कुछ से में पहले संजदत की सेहत खराब थी और यही के दोस्तों देखते हुए फिर्म के मेकर्स ने बौडी डबल का सिचेशन दिया था लेकिन संजदत ने इसे साफ इंकाल कर दिया संजदत ने फिर्म में खुद अपने आक्शन सीक्वेंस किये हैं और वो अक्सर अपने फिल्मों में अपने आक्शन सीन्स खुद ही करते हैं दोस्तो आक्षिन से भरपूर फिर्म के बारे में बात करते हुए समझेगार ने कहा फिर्म के जी चाप्टर वन का सीकुल है इसलिए आप वो सब और उस से अधिक की मीट कर सकते हैं फिर्म में यह अशर मेरा फेस आफ है जो निश्चित रूप से बहुत मसिदार था बहुत सारे प्रॉपस का स्तमाल किया गया है और सिक्वेश के फुर्म के पूर मातरम है और इसके लावा मैं चाहता हूं कि बिना जज्यादा कुछ कहे आडिस फिर्म आख्शिन का मसा ले सके दोस्तो टीजर में एक नीता के रूप में रवीना टंडन को देखा जा सकता है वही संजदत अधीरा के लुक में नज़रा रही है दोस्तो होमले फिल्मस ने इस टीजर को रिलीस किया है और टीजर को जारी करते हुए उन्होंने कहा कि एचसल एंटेटीन्मेंट और एएफ फिल्मस को इस साल सिनमा धरों में केजे फ्राप्टिटी को लिंदी में परसुख करते हुए बेहिक खुशी में सिन्स हो रही है रवीना टंडन कहती है कि मैंने हमेशा साउच से फिल्मों का आनंद लिया है और उन्हें ये फिल्मे करना बेहत पसंद है मुझे दूसरे राज्यों से भी सिन्मा करना पसंद है और मुझे रगता है कि दक्षन हमेशा समरद कत्नी की रूप से और साथी सामगरिक लिहास से बहुत समरद रहा है और मैंने हमेशा अपनी तेलकू तमिल मली आलम और करनर फल में करने का आनद लिया है तो आगे कहती है कि मैं करनर सिनिमा में दक्षन भारत में और करनर सिनिमा में बहुत अधिक काम पढ़ने के लिए उच्छे हूँ कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए साथ है अगर इंफ्रमेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शायब आपके लिए नहीं वीडियो के साथ तब तक बने रहे हैं हमारे साथ तो देखते रहिए बॉलिग्राफ स्टूडियो क्या KGF चैप्टर 2 की रिलीज डेट हुई कंफर्म कब रिलीज होगी ये फिल्म हेलो फ्रेंड्स आप देखें मॉलिग्राफ स्टूडियो मैं सोनी का जार दोस्तो KGF चैप्टर 2 का वेट इतना जादा कर लिया है कि अब रहा नहीं जाता क्योंकि लगातार रिलीज होने ही वाली है KGF चैप्टर 2 को लेकर इतना बस इसलिए बन रहा है कि 2018 में जो KGF रिलीज हुई उसमें धमागा मचा दिया जीरो जैसी फिल्म शारु खान की फिल्म को टकर भी आगे निकल गई तो आप सोचिए कितना सैमिना रखती थी KGF अपने आप में अब आपको बता दे कि रिलीज डेट कंफर्म हो चुकी है पहले 16 जुलाई 2021 किस को ये फिल्म रिलीज होनी थी आब 16 जुलाई 2022 को इस फिल को रिलीज होना है और बहुत कुछ खास होने वाला है इस फिल्म में तो दोस्तों आप कुरसी की पेटी बान दीजिए क्योंकि फाइनली KGF चाप्टर 2 रिलीज होने जारी है महीं प्रभास की डेब्यू करनर फिल्म सालार भी 14 अपरिल 2022 को रिलीज होगी वैसे दोनों फिल्म में एक दूसरी से बिल्कुल अलग है लेकिन दोनों फिल्मों में एक और बात कॉमन है रिलीजिंग डेट के अलावा हालगी में प्रशामील ने ट्वीट पर फैंस को इंफॉर्म किया कि म्यूजिशन रभी बसरूर KGF चाप्टर 2 और सालार दोनों के लिए संगीत तयार करेंगे उन्होंने रभी के साथ एक तस्वीर शेयर की और लिखा वन अन उनली प्लेज जहां KGF चाप्टर 2 और सालार एक डूसरी को क्रॉस कर सकती है वो एक बसरूर रभी स्टूडियो खुच जादुकर के साथ संगीत पर काम करना एक बहतरीन एक्सपिरियंस रहा खेर KGF फैंस के लिए खबर काफी रोमान चुक है क्योंकि उन्होंने फिल्म KGF चाप्टर 1 में अपने संगीत से उन्हें प्रभावित किया है इसलिए दर्शक सालार और KGF 2 में उनसे उसी तरह की जादू की उमीद कर रहे है वही प्रशाद नील के सबसे anticipated film KGF 2 में संजैदत, रवीना, टंडन, शीनिदी, शेटी, प्रकाश राज, अनन्त नाग और अन्यदी प्रमक भूमिकाओं में है दूसरी और सालार में शुरुती हस अनुखे भूमिकाओं में है फिल्मकरणर, तेलगू, तमिल, मलियालम और हिंदी में रिलीज होगी सालार का पहला schedule पहले ही पूरा हो चुका है और अब निर्माता जल्दी shooting फिर से शुरू करने की योजना बना रहे है वहीं पता चला है कि डिरیک्टर पृषा नील ने यश को सालार और केजीएफ दोनों की स्क्रिप्ट एक साथ सुनाई थी लेकिन यश ने सालार की जगड़ को चुना इसलिए प्रशानने स्क्रिप्ट में कुछ बदलाव किये और वही स्क्रिप्ट प्रभास को सुनाई उनके नरेशन के बाद बाहुबली स्टार ने फिल्म को अपनी मंजूरी दे दी नर्माताओं ने फिल्म के डिस्टिब्यूशन राइस के लिए 90 करोड रुपे दिया है ऐसा कहा जा रहा है कि टीम यश्ट तारर द्वारा किये गई किसी भी नुकसान के लिए सालार को कंपनसेट मीडियम के रूप में इस्तमाल करके कि एजी अफ चैप्टर टू के साथ एक बिग अपोचुनिटी के लिए तयार है हाला कि फिल्म की पहली किष्ट ने विशेश रूप से साउथ इंडिया में धूम मता दी थी लेकिन इसके दूसरे भाग का बिजनस अब तक इंप्रेसिव नहीं रहा है और इसके लुकसान को भड़ने के लिए प्रभास के फैंटेसी का इस्तमाल किया जा रहा है जो लोग अंचान है उनको बता दे दोनों फिल्म में विजय किरंगंडूर द्वारा उनकी प्रिडक्शन बैनर होम बली फिल्म के तहत सपोर्टेड है इध्यान दिया जाना चाहिए कि हाल ही में अफ़ाहे थी कि पॉपलर फिल्म प्रड्यूसर दिल राजू ने यह स्टारर के डिस्टिबूशन राइट्स पहले ही खरीद लिये है सोशल मीडिया पर इस ख़बर के वाइरल होने के साथ केवल उसी के बारे में एक ओफिशल कॉन्फरमेशन से तलगू राजियो में केजिएफ चाप्टर टू के बिजनस को क्लीन चिट मिला है रौकी भाई के रूप में यश अभिनत केजिन एफ चाप्टर वन को पैन इंडिया ओडियन्स को टार्गेट करना केजिएफ के डिरेक्टर प्रशादीर का स्टार्टिंग आइडिया नहीं था जो केजिएफ सीरीज के लेखक है हाला के केजिएफ सीरीज को पैन इंडिया ओडियन्स तक ले जाने के विचार के पीछे कोई और था हां ये रौकी भाई और वियाश ही थे जिनोंने केजिएफ को पुरे भारत में रिलीज करने की जोरदार रिक्वेस्ट और प्रपोजल रखा और उनका इंट्यूशन गलत नहीं साबित हुआ नए दोर में टॉलिवूट सूपरस्टार प्रभास की बाहुबली सीरीज के बाद केजिएफ चाप्टर वन देश भर में सबसे सफल फिल्म बन गई ये भी उम्मीद की जाती है कि 14 अप्रेल 2021 को रिलीज होने वाली केजिएफ चाप्टर टू भार्थिय फिल्म इंडुस्ट्री में कई अन्य रिकॉर्ड तोड़ देगी क्योंकि ओफिशल टीजर ने पहले ही दुनिया भर के कई रिकॉर्ड तोड़े है एक इंटर्व्यू में रॉपिंग स्टार ने कहा जब पहली बार उन्होंने मेकर्स को फिल्म पान इंडिया रिलीज करने का प्रोपोजल दिया तो वो उनकी बात सुनने के लिए दयार नहीं थे बहले ये वो प्रोपोजल से कंविंस थे North India में डिस्टिब्यूटर्स ने उन्हें एक सेल्समें के रूप में माना और उन्हें KGF चाप्टर वन को रिलीज करने से इंकार कर दिया हाला कि KGF चाप्टर वन के आसफास के प्रमोशन के बात डिस्टिब्यूटर्स ने KGF सीरीस की पहली इंस्ट्रोल्मन्ट जारी करने में इंट्रिस दिखाया अब KGF 1 की भारी सफलता के बाद भारत भर के डिस्टिब्यूटर्स डिस्टिब्यूशन राइट सासी करने के लिए आपस में भिड़ गए यश ने अपने 13 साल की करियर में कई ब्लॉक्बस्टर फिल्मों के साथ पहले ही एक फान्डम स्टैबलिश कर लिया है रॉकिंग स्टार ने 2018 में KGF चैप्टर 1 की रिलीस के साथ अपनी स्कोप और रीच को और बढ़ाया अब तक फैंज अची तरह से जानते हैं कि यश रॉकिंग स्टार का स्क्रीन नाम है जबकि उनका ओरिजिनल नाम नवीन कुमार गौडा है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कंणड आक्टर ने यश को अपने स्क्रीन नाम के रूप में रखने का ऑप्शन क्यू चुना मुख्यकिरदार के रूप में उनकी पहली फिल्म रॉकी थी जो उनकी पहली हिट फिल्म भी थी जुसके बाद आक्टर ने कभी बीचे मुझनकर नहीं देखा और फिल्मों में मुख्यकिरदार के रूप में अविनै किया और अब वो South Indian Industry के one of the most prominent actors के रूप में एक है नवीन गोड़ा और वियश को तो कुछ अन्य फैंसी नामों के साथ अकना नाम बदलने का सजाव दिया गया था तब अक्टर ने फिल्म इंडिस्ट्री के लिए अपने असली नाम की जगा अपने बच्पन का नाम यश रखने का फैसला किया यश को उसके दोज भी टाइगर कहे कर बुलाते थे यश की मच अंटिस्पेटिट फिल्म केजी अगले साल 14 अप्रेल 2022 के लिए रीश इन्यूल की गई है तब तक फैंस को इंतजार करना होगा मॉंस्टर रॉकी भाई की दहार के लिए वहीं आप में के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कॉमन बॉक्स में यह जरूर बताइए वीडियो का लाइक को शेर करिए साधी चालन को सब्सक्राइब करना ना भूलिए इन नहींगी चीजों का शोख रखते हैं संजाई रियल लाइफ में क्यों बॉलिवुड के पहले अमीर बने संजाई रियल को बरकरार रखा जाएगा बोर हो गए होंगे न के जी एफटू के बारे में सुन सुन कर तो भी यही सुनना है लेकिन आज हम के जी एफटू की कहानिया कास्ट की नहीं बलकि उसके खलनायक यानि संजाई की अमीरी को आपके सामने लाएंगे तो बता दे कि बॉलिवुड में कई ऐसे सेलेबरिटीज हैं जिने महेंगी चीजों का क्रेज होता है और यहां के खलनायक यानि संजाई दद भी उन्हीं में से एक है संजाई दद ने हमेशा ही अपने आक्टिंग से दर्शकों का दिल जीता है हाला कि उनकी प्रोफेशनल लाइफ के साथ साथ पोसनल लाइफ भी हमेशा सूर्खियों में रही है लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि वो बॉलवुड में सबसे महंगे आक्टर है यही वज़ा है कि वो एक्सपेंसिव चीजों को खरीदना तो पसंद करते ही है साथ ही उन्हें अपनी पत्नी को गिफ्ट में भी देते हैं सौ करोर का बंगला जिसे मान्यता ने लेने से मना कर दिया था साथ ही संजय ने अपनी पत्नी को कुछ बहुत महंगी चीज़े गिफ्ट की है बॉडवुड स्टार्स का गाड़ियों के लिए प्यार तो सभी जानते हैं KGF-2 का अधीरा भी कार और बाइकों के काफी शौक रखते हैं और वो Lexus SUV, Mercedes-Benz M-Class, एक Porsche SUV और एक Toyota Land Cruiser के मालिक है इसके अलाबा उन्होंने मान्यता दप को एक Rolls Royals Ghost गिफ्ट की थी जब उन्होंने अपनी जुर्वा बच्चो इकरा और शरहान को जन्म दिया था की Top of the Line model थी जिसे Sanjay डेली रूटीन में यूज करते हैं बता दे के GF-2 में जिस पैसे की होड में यशर संजय दत में मारा मारी होगी वो बॉलेवुड के सबसे अमीर स्राज में से एथ है उनकी वोड्रोब में तेज़ुआ प्रिंट वाली रूलेक्स घड़ी है जिस पर जमकदार हाथों के साथ आठ डाइमेंड डायल है और उस पर डाइमेंड ओवर माकर है इसकी कीमत करी 33 लाक रुपे है बता दे कि संजय दत के पास मुंबई की इंपीरियल हाइट्स में कई सारे फ्लाइस है संजय दत और मानियत दत का घर बैंडरा के पाली हिल में है जिसे बड़ी ही खुदसूरती से डिजाइन किया गया है संजय दत अपने दिवंगत माता पिता नर्गेस और सुनील दत के बहुत करीब है और घर में उनके मौझूदकी का एहसास पाने के लिए दिवारों पर हर जगह उनकी तस्वीरे लगाई गई है इकरा और शाहरान की ब्लैक और वाइट तस्वीरे उनके घर के कई कोनों में भी दिखाई जा सकती है सयुक्त अरब अमिरेट्स के लिए गोल्ड वीजा पाने के बाद संजय दत रेकिस्तान अमिरेट्स में अपने नए घर में रह रहे है संजय बॉलबुट के पहले आक्टर है जो है दुबाई का गोल्ड वीजा मिला है इसी रोयाल्टी को बरकरार रखते हुए के जी एफटू में अधीरा करू उस संजय को दिया गया कैसे शेयर की केजिएफ की डारेक्टर ने फिल्म के दबिंग की शुरुवात की खबर कैसे मिला यश को केजिएफ से नया नाम क्या रवीना टंदन ने भाने वाली है केजिएफ तू में नेगितिफ किदार स्वागत है आपका बॉलेगराज स्टूडियोस में जहां हम देते हैं बॉलेवर इडूस से जड़ी सबसे लेटिस्ट और दुल्चस्प खबरे और आज हम बात कर रहे हैं फिल्म केजिएफ तू की मेरे आनी शुती के साथ रवीना टंडन जल्धी बहुबाशी फिल्म केजिएफ तू में दिखाई देंगी और उनका कहना है क्योंने हमेशा अंडी राजियो विशेश शुरूप से भारत के साउट भाग से फिल्में करना पसंद है जहां अलग-अलग विशेश पर फिल्में बनाई जाती है केजिएफ तू जोसमें करनाड बिनेता या श्मुक्य मुमिका में हैं वो करनाड तमल तेलगू मल्यालम और हिंदी में रिलीज होगी रवीना इससे पहले तमल फिल्म सादू जो की 1994 और तेलगू फिल्म अखी विदे हिलो का हिस्सा रही है अपने केजिएफ तू के किरदार के बारे में रवीना तंदन ने बताया है लोग स्टीरोटाइब होने से डरते हैं लेकिन इसने मुझे कभी परिशान नहीं किया कोई भी पूरी तरह से अच्छा नहीं है आपको बस यह बताना है कि आपके भीतर क्या है यह बहुत अच्छी बात है विशेश रूप से उटीटी प्लाटफॉर्मों के आने से ऐसा करने और तलाशने के लिए बहुत कुछ है और मैं केजिएफ टू में ऐसा किरदार ने बाने के लिए काफी उत्सुक हो केजिएफ चाप्टी टू फिल्म में रवीना तंदन का लोग उनके जनम दिन 26 सक्टूबर 2020 को सामने आया था और संजैदत का लोग उनके 60 जनम दिन 29 जिलाई 2019 को जारी किया आया था और लोगों ने रवीना का लोग काफी पसंद किया था फिल्म के डारेक्टर प्रशांत नील ने अपने इंस्टेग्राम पर कुछ तस्वीरे शेयर किये इस पोस्ट के जरियरों ने केजिएफ चाप्टी टू की डबिंग शुरू होने की बात कही है उन्होंने डबिंग स्टूडियो से यश के साथ एक तस्वीर ट्विटर पर भी शेयर की है पोस्ट शेयर करते हुए ले खा यश के साथ डबिंग करना हमेशा रॉकिंग एक्सपीरियंस रहता है कुछ दिनों पहले भी केजिएफ चाप्टी टू की डारेक्टर प्रशांथ नील ने पोस्ट शेयर किया था इस मरों ने पूरी टीम के साथ तस्वीरे शेयर की थी जिसमें रौकी यानि यश भी नजर आ रहे थे इन तस्वीरों को शेयर करते हुए प्रशांथ नील ने निका एक यात्रा अच्छी शुरुवात के साथ जिसका कोई अंत नहीं है लोग यश के जल्बे देखने के लिए हमेशा उचसाहित रहते हैं और इसलिए भी केजिएफ के तीसरे भाग के लिए लोग उचसाहित है केजिएफ फिल्म में यश की फिल्मी करियर को नई उचाईयों तक पहुचा दिया है यश फान्स के बीच रॉकिंग स्टार के नाम से भी काफी पॉपिलर है यश का असली नाम नमीन कुमार गोडा है उन्होंने बहुत कम समय में ही कन्नत सिनिमा में अपनी पहचान बना ली है अलाकि यश को सबसे ज्यादा लोग प्रिया ताउन की फिल्म के जिफ चाप्टर वन से मिली आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेर और हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करना बलकुल न भूले और हम फिर आजर होंगे आपके में तो संदीदा सितारों से जुई हुई एक बहुत इंफ्रेस्टिंग खबर को लेगे थाई सो करोड का नुकसान क्यों जेला था यश ने रिलीस को लेकर क्या है उठा पटक क्या दिवाली पर फोड़ेंगे बाम यश हलो दोस्तो नमस्कार स्वागे आप सभी का बॉलेगराग स्टूरियोज में और मैं हूँ आपके साथ निश्का दियागी करनर सूपरस्टार यश के फिर्म केची एफ चाप्टर टू इसी साल 16 जुलाई को रिलीस होने वाली थी लेकिन परोना य की दूस्री लहर की कारण है सन crafts नहीं हो सका तब से ही लोग दोस्तो इस फिर्म की दूस्री ड्रीज डेक का बेस सब्ली सें उन्तिजार कर रहे हैं उन्हीं मेकर्स फिर्मकों के सित्युहार के मौँबर रिलीस करना जहते हैं क्योंकि दोस्तों बता दो कि कोरोना की कारण फिर्म को सिनेमा हौल में रिलीज करना मुश्किल हो रहा है और OTT पर कोई रिलीज करना नहीं चाह रहा इसी बात को ले कर दोस्तों यश भी अड़े हुए हैं कि रिलीज OTT पर नहीं करेंगे चाहें रिलीज में कितना ही लेट क्यों न हो जाए लेकिन यश क्यों अड़े हैं इस बात पर तो दोस्तों बता दे कि केज ये 2 जो कि एक फिर्म की थीम है फिर्म में आक्षन सीन का मज़़ सर्व बड़ी स्क्रीन पर ही लिया जा सकता है जब यश अर्श संजे के आक्षन सीन पर थियेटर में तालिया बजेंगी और ये तालिया जब न्यूस बनकर अकबारों में शपेगी तो इससे ज़रा खुशी एक आर्टिस के लिए नहीं हो सकती है शायद दोस्तों इसी तरह की वावाई के दलालस में ये शपनी पिचर के लिए हर नुकसान को जेलने के लिए तयार है बता दे कि सुनने में तो ये भी आ रहा है कि किसी वेमस OTT प्लाटफॉर्म ने इस फर्म को खरीदने के लिए 225 करोर का ओफर भी दिया था लेकिन दोस्तों सावत के सूपरस्टार ने इतने बड़े ओफर को मिंटो में ठुकरा दिया येश चाते हैं कि अपनी इस रायए के बारे में येश ने अपनी फर्म के निरमाताओं को भी पताया और वो भी उनकी इस बातका समयिस्धिन करते हैं केजिएफ चाप्टर 2 की बात करें तो इसमें श्रीमिदी शेक्टी, संजिदक और रवीना टंडन पहले पार्ट के एकसाइटमिक और आक्षिन को नेक्स लेवर पर ले जाते देखे जाएंगे कितना अंतर होगा दोनों फिल्म के बिलन में? किस से इंस्पायर है संजिदक का लुप? किस तरह का रिकॉर्ड बनाया है फिल्म के जीएफ में? पाकिस्तान से क्या है के जीएफ का रिलेशन? संकार दर्शुका आप सभी का बहुत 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 स्पागत है मारे चानल बॉनीक्राइफ स्टूडियो ते कि मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्सिमिरन ग्रोबर के जीएफ 2018 की बैक्शन त्रिलफ फिल्म है जिसे प्रशान नीम ने लिखा और निर्देशत करा फिल्म में यश, श्री निदी शेटी, अच्छिव कुमार, रामया कृष्णन और आजी में लीड में के जीएफ में लीकंणर, तमिल, तेलिगो, मल्यालंग और हिंदी भाष्णों में रिलीस होई थी तमन्ना माटिया के जीएफ में एक स्पेशल रोल में नज़राई थी फिल्म में एक पीरियड ड्रामा है जो करनाटक के गोलर एरिया में सोने के खन और इससे चलाने वारे माफिया के इभिहात का पता लगाती है ही बताया गया है उनके बैक साइड को दिखाया गया है जिसने कलवार पकड़े हुए देखे गया है अगर दुनों फिल्म के विलन की बात की जाए तो पहली तिल्ब में गरूर का किरदार अविरीता रामचंदर राजुने नभाया था सने दथ के जीएट लोक में दिखा चुक है हुए दीर के और सन्जदथ के चाह्रक्टर अदीरा के पहरे लोक में उन्हें एक बड़ा शेफ लिया गया है उनके चेहरे और सिर के पिछले हिस्फे में टैटु भी धगा गया है एक अराम करने वाला मतलबी चहरा दिखाया गया फिल्म के निरेशक ने दद की भूमी को और लुक को चुपाने के लिए काभी मेहनत की फिल्स लुक शेयर करते हुए निरेशक ने खुलासा किया है कि उनका लुक वाइकिंग्स के एक चरितर से इंस्पायर है केजियर चाप्टर 1 साल 2018 में रिलीज हुई थी इस फिल्म ने बॉक्स आफस में 250 करोर रुपे की कमाई करी थी ऐसा करने वाली वह पहली करनट फिल्म थी ऐसी के साथ केजियर चाप्टर 1 चौती सब्स जादा कमाई करने वाली हिंदी डब फिल्म थी बनी है इतना ही नहीं केजियर पाकिस्तान में रिलीज होने वाली पहली करनट फिल्म थी इस फिल्म के चाप्टर 2 का टीजर आखिरकार रिलीज हो चुक है और साथी से इसको देखने के बाद फैंस से पीर उत्सा और भी जादा बढ़ चुक है इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे उस वीडियो में तो लास्त तक बने रहे हमारे साथ हेलो एवरिवन स्वागत है आपका बॉलीक्राथ स्टूडियोस में यश के मुक्य भूमिका वाली KGF एक लोगप्रिय फ्रेंचाइज ही बन गई है और स्रीज की दूसरी किस रिलीज होने के लिए तैयार है फिल्म के रिलीज या प्रमोशन के पहले विजय देवरा कोंडा ने कहा कि हम निर्देशक प्रशाद निल के साथ KGF 3 सीक्रेट प्लान बनाएंगे ऐसे में इस बात की अफवा उरने लगी कि क्या विजय KGF 2 में एक क्यामियो रोल में दिख सकते है एक अवार्ड शो में जब इस बारे में उनसे पूछा गया कि विजय देवरा कोंडा यश ते चोरी करना पसंद करेंगे तो अभिनेता ने KGF के निर्देशक प्रशाद निल का उनलेक किया उन्होंने मजाफ में कहा कि मैं उनके साथ KGF 3 गुपतियोज ना बना सकता हूँ KGF 2 के मेकर्स फिल्म का नया पोस्चर और लुक जारी कर रहे हैं इस बार फिल्मे संजय दद भी एहं भूमिका में नजर आने वाले हैं यश ने डियर कॉमरेड के लिए विजय देवरा कोंडा के दोरे का समधन किया था जो तब हुआ था जब उनके बीच का रिष्टा सारवजनिक हो गया था विजय जल्द ही फिल्म वर्ल्ट फीमस लवर्स में नजर आने वारे थे उन्होंने कुबूल किया कि उन्हें यश के KGF ने उनके होश उड़ा दिये थे और ऐसा हो सकता है कि अपना सपोर्ट दिखाने के लिए विजय एक गेस्ट अपियरंस के तौर पर KGF 2 में नजर आएं लेकिन क्या आप जानते हैं विजय एक लौते सलब नहीं है जो इस हिट फिल्म के दिवाने हैं इस फिल्म को भारत के साथ साथ विदेशों में भी काफी पसंद किया गया था KGF के कई दिवाने हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि आस्ट्रेलियन क्रिकेटर डेविड वार्नर भी इस फिल्म के दिवाने हैं डेविड ने हाली में अपने इंस्टिग्राम अकाउंट पर एक फेस फॉर्फ वीडियो शेर किया था जिसमें डेविड का चेहरा यश के चेहरे पर फिट किया गया है वीडियो में वो scene दिखाया गया है जिसमें यश पुलिस टेशन पर मशीन गन से हमला करने के बाद गरमी से लाल हुच की बंदू की बैरल से अपनी सिहर जराता है ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर शेर किया जा रहा है वीडियो के क्याप्शन में डेविड वार्णर ने लिखा मुझे ये भेजा गया है और मैंने वादा किया था मैं इसे शेर करूँगा डेविड के इस वीडियो को अब तक 35 लाग से जादा लोगों ने देख लिया है कॉमेंट बॉक्स में लोगों ने धेरो कॉमेंट भी किया है प्रशाद निल के अनुसार के जीएफ चाप्टे टू एक छोटी लेकिन अतिदिक प्रभाव शाली फ्रेंचाइजी के अंत को चिनहित करेगी आगामी फिल्म रॉकी भाई के किरदार को अपने दुश्मन का सामना करते हुए देखेंगे जो की संजेदत नभाने वाले हैं संजेदत इस फिल्म में विलिन का किरदार नभाते हुए दिखेंगे KGF2 के रिलीस के बाद प्रशाद निल प्रभास के साथ सलार के लिए भी काम शुरू करने वाले है अब जिस फिल्म के लिए विजय और डेविड वार्नर जैसे फेमस लोग एकसाइटेड है उस फिल्म का सूपर हिट होना तो बनता है आप सबी कितने उस साहत है KGF2 के लिए हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं फिल्म अस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही मुझे आरिया पढ़ना वक्स को दीजिए जाज़त अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्या KGF2 में हमें एक बार फिर से अरचना जोईस के कुछ सीन्स देखने को मिल सकते हैं और क्या KGF2 की टककर हो सकती है इस फेमस बॉलेवुड आक्टर की मुवी से इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूँगी हमारे इस वीडियो में तो लास्ट तक बने रहे हमारे साथ एलो एवरिवन स्वागत है आपका बॉलीगराद स्टूडियोज में जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बॉलवुड के सुल्तान तो सल्मान खान है पर क्या आप जानते हैं कि टॉलवुड का भी एक सुल्तान हमारे बीचा चुका है और वो कोई और नहीं बलकि यश है और ऐसा हम इसी लिए कह रहे हैं क्योंकि उनकी एक मूवी जिसने उनके करियर को काफी बड़ी उडान दे दी है और साथ ही उनका स्टार्डम ना सिर्फ टॉलवुड में बढ़ा है बलकि अब तो उनको बॉलवुड से भी काफी ओफर्स आने लगे है और अगर बात की जाए के जी एक की तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ के जी एफ ना सिर्फ टॉलवुड इंडास्ट्री में ना सिर्फ बॉलवुड इंडास्ट्री में बलकि पूरे इंडिया में काफी जादा पॉपुलर हुई थी और इसी वज़े से के KGF2 के लिए भी तमाम इंडियंत बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं। ये कहना बिलकुल गलत नहीं होगा कि KGF मुवी ने यश को रात और रात ओलिवुड इंडस्ट्री का सुल्तान बना दिया। वेल फाइनली अब हमें इस मुवी का सीक्वल देखने का मौका भी मिलने वाला है। जी हाँ जल्द ही बड़े पड़े पर KGF2 रिलीज होने वाली है जो फैन्स को काफी जादा एकसाइट कर रही है। पर क्या आप जानते हैं कि इस मुवी में हमें यश की ओन स्क्रीन मा या यानि कि अरचना का स्पेशल अपीरंस हमें देखने को मिल सकता है। टॉलवुड इंडास्ट्री में अरचना के काफी फैन्स है और निश्यत तोर पर ये उनके लिए भी एक ट्रीट साबित होने वाली है। साथी साथ जो इस फिल्म में फीमेल लीड के तोर पर नज़रान आने वाली हैं यानि कि श्रीमिदी शेटी उन्होंने बताया कि उनका ये किरदार जो के जीएफ 2 में दिखने वाला है फैन्स को उनके करियर का सबसे यादगार किरदार होने वाला है और उन्होंने अपने इस कारेक्टर के लिए काफी मेहनत भी की है। अगर हम बात करें क कि आखर ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि अगले साल इस मूवी के सामने एक बहुत बड़ी चुनोती आने वाली है दरसल मैं आपको बता दू ऐसा कहा जा रहा है कि KGF2 से भिड़ने के लिए बॉल वुड की एक और मूवी तयार है जी हां हम बात कर रहे हैं हमारे भाई जान यान मेगा बॉक्स ओफिस क्लैश होने वाला है निश्यत तोर पर सलमान खान के तमाम फैंस तो यही चाहेंगे कि दबंग 4 सक्सेस्फुल हो तो वहीं दूसरी तरफ KGF2 के तमाम फैंस जो लंबे अरसे से इस मूवी के रिलीस डेट का इंतिजार कर रहे हैं वो अपनी जीत जा करते हैं आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आप आखिर दबंग 4 के लिए ज्यादा एक्साइटेड है या फिर KGF2 के लिए क्या KGF2 में आएगा लव एंगल आखिर क्यूं पसंद नहीं आया फैंस को KGF का एक्शन सीक्विंस KGF2 में क्या है राज शक्ती शिला का हलो इन वेलकम मैं हूँ आपकी होस प्रियांका और स्वागत करती हूँ आपका बॉलिग्राइड स्टूडियोस की आज की इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे फिल्म KGF चाप्टर 2 से जुड़े लेटिस्ट खबरों के बारे में अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारी इस वीडियो में एंड तक बने रहें अपने excitement लेवल को और भी जादा हाई करने के लिए KGF के फैंस उसकी हर अपडेट पर पैनी नजर बनाए हुए हैं इसी में आगे बढ़ते हुए फैंस फिल्म के कई सारे facts को उठा रहे हैं और फिल्म के flow और conclusion को खोजने के लिए सारे threats को जोड रहे हैं इसके अलावा Rocky को KGF में अपना एक नया empire बनाने और अन्न सरकारी अधिकारियों के साथ इनायत Khalil और रमिका सेन के साथ एक violent clash को देखने के लिए भी फैंस काफी जादा crazy हो रहे हैं KGF 1 को देख चुके फैंस इस फिल्म की कहानी को काफी दिल से याद करते होंगे जब KGF 2 को सोचते होंगे फिल्म के पहले कुछ मिंटों में KGF की कहानी को याद करते होए फिल्म के कैरेक्टर आनंद ने बातो ही बातों में 24 by News की चीफ एडिटर मालविका अविनाश को शक्ती शिला के बारे में हिंट दिया था और फिर वहीं बातचीत के बाद दीपा ने किसी भी हाल में शक्ती शिला को खोजने का आदेश दिया और उस जगह की लोकेशन को ट्रेस करने के लिए एक रिपोर्टर को भी अपॉइंट किया लेकिन माना जा रहा है कि KGF चाप्टर 2 में उस रिपोर्टर को पुलिस के हि भी जेल जाने वाली सूची में शामिल हो जाएगा जब वो शक्ती शिला का दौरा करने के लिए उस जगह पर जाएगी पुलिस उसे वहां से पकड़ लेगी हाला कि अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर KGF चाप्टर 2 में KGF और शक्ती शिला की खोज को काफी दिल्चस्प तरीके से दिखाया जाएगा वही कुछ फैंस का मानना है कि KGF चाप्टर 1 में लव एंगल या फिर रोमैंस के ना होने की वजह से ये कुछ जादा ही यानि कि ओवर एक्शन लग रहा था वही कुछ फैंस का कहना है कि उन्हें KGF के एक्शन सीक्वेंस बिलकुल भी जाएगा लेकिन ये फिल्म ना ही किसी लव स्टोरी पर बेस्ट है और ना ही एक रोमैंटिक फिल्म है तो ये देखना काफी इंट्रस्टिंग होगा कि इस पिक्चर में लव स्टोरी किसकी दिखाय जाती है रोकी भाई की या फिर फिल्म के किसी अन्य किरदार की वैसे अंदाज में या फिर एक अग्रसिव लुक में आप अपने व्यूस हमारे साथ कमेंट सेक्शन पर जरूर शेयर करें आज की इस वीडियो में बसतना ही केजिए चैप्र 2 से संजय दद के नए लुक ने कैसे सोचल मीडिया को हिलना डाला क्या होने वाली है फिल्म की खास ब लेकिन कोविड ने सब कुछ खराब करके रखा है आपको बता दे संजय दद अपना बासट वा जन्मिदिन मना रहे है उनके जन्मिदिन के मौके पर मोस्ट अवेटिट अपकमिंग फिल्म के चैप्र 2 के मेकर्स ने फिल्म से उनका नया लुक शेयर किया है सामने आए पोस उसमें काफी जादा खतरनाक वो लग रहे हैं नई पोस्टर में वो सफेद दाड़ी हाथ में तलवार काला चश्मा पहने हुए हैं उनका लुक देख सोचल मीडिया पर फैंस क्रेजी हो बैठी है और कॉमेंस की बाड़ा गई है फैंस ने कॉमेंस करते हुए कहा यही है संजेदत का लोग ट्वीट करते हुए युद्ध प्रगति पर है और साथ ही उन्होंने लिखा गिद्ध भी मुझसे सहमत होगे है अगले साल तक इसे पोस्पोन कर दिया जाएगा कि अगले साल तक से पोस्पोन कर दिया जाएगा क्योंकि फिल्म बहुत जादा बड़े बजट की है और मेकर्स किसी भी तरह कर रिस्क नहीं लेना चाहते इस रज़ए से इसे लेट ही रिलीज किया जाना है लेकिन ये थीटर में रिलीज होगी ये तो तैह है क्योंकि यश ने क्लियर कर दिया है कि इसे बड़े पर्दे के सब्सक्राइब करेंगे और खतरनाक स्टन्ट होंगे तो दोस्तों आप कितना वेट कर रहे है इस फिल्म का संजु बाबा का ये नया लोग आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा और इसे जरा के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब हम का नरेशन क्या है केज आएफत्य वोडी तोड़ेगा अपालई टूियोगोर्ण स्टूियोस में जह हम देते हैं विज़ों से जड़ी सभी सबी लेटेस्ट दल 추천 सप्स खबरे और आज हम बात करें आइप की पहली फ्लम है इस फिल्म के बाद के चाप्टर टु को रिलीस किया जाएगा फिल्म में यश को रॉकी के रूप में मुख्य भुमिका में दिखाया गया है जबकि राम चंद्र राजु गरुड के रोल में है अनंतनाक फिल्म का निरेशन करते हैं जबकि श्रींदी शेटी वशिष्ट एन सिम्हा अच्यूत कुमार मालविकाविना सपोर्टिंग रोल्स में दिखाई देते हैं के जिफ चाप्टर टू का क्लामेक्स दिसंबर में शूट किया गया था क्लामेक्स में नायक रॉकी यश और खलनायक अधीरा के बीच जबर्दस आक्शन के साथ लड़ाई और जानलेवा स्टंट किये गए थे यश ने भी और हिंदी भाशाओं में डब करके भी रूलीज की गई थी दूसरा भाग अब इन शारों भाशाओं में रूलीज किया जाएगा इस फिल्म में यश कूतर भारत में खूब लोग प्रिता दलवाई थी के जिफ चाप्टर टू को रिलीज होने क्या सभी को बेश अबरी सिं के जिफ चाप्टर टू का टीजर दुनिया में सबसे ज्यादा देखा और पसंद किया जाने वाला टीजर है टीजर में एक नेता के रूप में रवीना टंटन को देखा जा सकता है वहीं संजय दत अधिरा के लुग में नजर आ रहे हैं होंबल फिल्म ने इस टीजर को रि प्रकाश राश के साथ कई और कलाकार नजर आने वाले हैं काननट फूरस्टार यस की बात करे तो वह स्टाइल में खड़े होकर गाड़ियां और आते नजर आने वाले हैं टीजर में कि इमा और उसका बच्पन दिखाया गया है कैसे रौकी की मा ने उसे पाला फिर बड़ वक्त ही बताएगा अब तो बस इंतजार है इस फुन की रूलीज होने का हमें भी और दुनिया भर में इस फुन के करोडो फैंस को भी तो आप वीडियो को लाइक शेर और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना मलकूल ना भूरे क्योंकि हम फिर हाजिर होंगे आपके मन पसंद सूडियोज में और मैं हूँ आपकी होस्ट पंकुली जो आज आपके लेकर आए हूँ फिल्म केज़फ 2 से जड़ी लेटिस्ट खबने तो जानली के लिए हमारे साथ एंड तक बने रहिएगा केज़फ टंचाइजी इतना बड़ा नाम है कि आज हर कोई केज़फ चप्ट किसमत तो केज़फ से ही चलोंगे यह कहना तो बिल्कुल भी कलग नहीं होगा लेकिन सवाल यह भी है अगर यश केज़फ चप्टर 2 नहीं करते या फिर केज़फ चप्टर 1 में ही नहीं आती तो क्या होता वेल होता यह कि हमें एक नया सूपरस्टार बिल्कुल भी नहीं क्योंकि यश ने किराटिका 2 शुरू किया था और लगभग 20 दिन की शूटिंग भी हुई थी लेकिन इस फिल्म में देरी होने लगी जब कि केज अफ 2 के निर्माता उन्हें बिना देरी के केज अफ 2 को पूरा करने पर जोर दिया यश जल से जल के जफ चप्टर 2 को पूरा करना चाहते थे और 2020 में कि राटिका 2 को फिर से शुरूंगी करना चाहते थे हाला कि इसकी सारी ओजना COVID-19 की लहरों में बह गई क्योंकि जैना ने बुखत लंबा इंतिजार किया है इसलिए यश ने ब्याज के साथ रेवन निमरेशन वापिस करने का कैसला किया जो कि 13 करोर रुपे था हला कि प्रड्यूसर ने यश को राशी वापिस ना करने को कहा लेकिन यश नहीं चाहते थे कि फिल्म चीम किसी भी तरीके का नुक्सान ठेले फिर ये भी क्लियर नहीं है कि क्या यश प्रोजेक्ट से बाहर दो गए हैं या नहीं फिलहाल तो देश में दो ही वेड्स चड़ रही है फर्स्ट कोरोना वेवार तूसरा केजिफ 2 का वेव जैसा कि केजिफ चैप्टर वन में पत्रकार आनंद इंगलंगी द्वारा कहा गया है इतिहास हमें बताता है शक्ती शाली लोग शक्ती शाली स्थानों से आते हैं जि कि इस टीजर का स्केटमेंट ओडियन्स का ध्यान भफ्ट काने के लिए सिमाल किया जा रहा है। वेल, इस फिल्म को लेकर कई सारी फैन थीरीज भी साम में आ रहे हैं और सबके सच होने के एक्वल चांसे हैं। आपको इस पर क्या कहना है हमारे साथ शेर कीजे। अब को अगर ये वीडियो पसंगा आई है तो इसे लाइक और शेर भी किजे और बॉलिग्राज स्टूडियोस को जल्वी से सब्सक्राइब करीजे। क्या आप जानते हैं कि KGF के सूपर स्टार का असली नाम क्या है और क्यू उन्हें उस नाम से नहीं बुलाया जाता। और क्या KGF 2 के डीले को लेकर विजय किन गंदूर को भी काफी क्लाश जहेलना पर रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो जो बेस्ट है अपकमें आक्शन थ्रिलो फिल्म जो की है KGF 2 दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं उस अक्टर की जिढ़ोंने प्रभास के बाद वॉल्यूज में अपना नाम इस तरह से कायम कर दिया है जो की कोई और अक्टर रिप्लेंस नहीं कर बायगा। तो आज हम बात करे हैं साउट्विल मिंदास्टू के अक्शन स्टार यश और उनकी आने वाली फिल्म KGF 2 के बारे में। वो देखकर प्रशांद नील बहुत ज्यादा एक्साइटेट हो गया है और इसलिए वो जल्दी इस मूवी को ओडियूस के पीच रिलीस कर देना चाते है। और जिल्स को रियाक्शन को देखकर तो यही लग रहा है कि ये मूवी 2022 के सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी होने वाली है। पर क्या आप दियाश के पर्सनल लाइफ से जुरे इंट्रेस्टिन फैट जानते हैं कि उनका असली नाम नवीन कुमार गाउरा है। और एक इंटर्वियू में ऐसा हुआ कि उन्होंने अपने रियल नेम को देखकर एक बहुती बड़ा स्टेट्मिन दी दे दिया। तो ऐसा हुआ कि इंटर्वियू के दौरान किसी ने जब यश को अपने रियल नेम से बुलाया तो वो खुश नहीं हुए। बलकि उन्होंने कहा कि काफी लंबे समय के बाद उनका असली नाम सुनकर वो काफी हैरान हुए। और उन्होंने ये कहा कि वो सिर्फ यश के नाम से फेमस है और इसी नाम को अपना लखी चाम मानते है। तो इसलिए उन्हें अब उनको कोई नविन कुमार गावरा से बुलाए तो उन्हें ये बिल्कुल फसक नहीं आता अगर हम बात करें कि ऐसा ख़बर क्यों आ रहा है कि जिस फैन्स ने KGF को सूपर हिट बढाया वही आज इसकी सीक्विल को लेकर हंगामा कर रहे हैं तो बात कुछ ऐसी है कि KGF 2 को 2020 में ही रिलीज करना था लेकिन COVID के वज़र से इसका टीले हो गया और हमें लगा कि अगली साल तो शायर KGF 2 हमें देखने को मिलेगी पर वो भी नहीं पॉसिबल हुआ और इसी टीले की वज़र से फैन्स काफी नाराज है मेकर से और विजय किरकंदूर को भी काफी घुसा झेलना पर रहा है सोचल मीडिया पर इसी वज़र से पर अब मेकर्स इस घुसने को देखकर जल्दी मूवी को हमारे बीच ला सकते है तो चलिए अब आप में बताए कॉमन सेक्शन में कि आप कितने एक्साइटिज है केज एफटू को देखने के लिए अप यू लाइक शेर और सब्सक्राइब आउर चानल बॉलिग्राद स्टूडियो आखिर कहां से शुरू होगी केज एफटू की कहानी कहां होगी रौकी और अधीरा की टक्कर कैसे लिया जौन इब्राहम ने केज एफटू का सहर अपनी फिल्म चलाने के लिए नमस्कार दोस्तों सुआगे तैब सभी का एक बार फिर से बॉलिग्राद स्टूडियो जहां हम आपको देते हैं सबी लेटिस्ट और दिल्चस्ट खबरे और आज हम बात कर रहे हैं फिर्म के जीएफ टू की के जीएफ चाप्टर टू वैसे तो कर्नर भाशा के फिर्म है और के जीएफ चाप्टर टू का क्लायमिक्स दिसेंबर में शूट किया गया था क्लायमिक्स में नायक रॉकी यानिक याश और खलनायक अधीर यानिकी संजे के बीच जबरदस्ट आक्शन के साथ लड़ाई और जान लेवर स्ट के गए थे दोस्तों उनीस सो साथ के दौर में ये सेट ये पीरियट फिर्म ती जिसमें कलायर गोल्ड फिल्ड्स को लेकर सक्रिय माफिय की कहानी दिखाई गई थी फिल्म तेलबू तमिल मलियारम और हिंदी भाषाव में भी इन रिलीस की गई थी और दोस्तों इस फिल्म नहीं अश्क उत्तर भारत में कूब लोग प्रिता दिलवाई थी केजिव टू के मेकरस नेक शिर्ट रखी थी केजिव चैप्टर 2 की स्क्रीणिंग के लिए सिनवा गहरों को य। के संताहंत के डरान सतमेव जैते टू की स्क्रीणिंग करनी होगी जोन अब इनित सत्मीव जैते टू इस साल की एद वीकेंड को रिलीज होने वाली थी और उमीद की जा रही थी कि सिनमा घरों में सत्मीव जैते टू के लिए कम दिल्चस्प दिखाए जाएगी और इसलिए जोन अबराहम ने केजिफ कहानी महीं से शुरू होगी जहां इस फर्म का पहला बाग खतम हुआ था कहानी में आक्टर या शेकरदार रॉकी ने अपनी मरती हुई महा से वादा किया था कि विद्गरी वी में नहीं मरेगा दोस्तों उसका यह वादा दूसरे भाग में पूरा होगा इसकी जलग मेकर्स क के एजिफ चाप्टर 2 के टीजर में भी दे चुके हैं और टीजर में हमने लिखा देखा था कि वादा पूरा किया चाएगा इस साल की शुरवात में साथ जन्वरी को रिलीज हुए के एजिफ चाप्टर 2 के टीजर ने अब तक 175.59 मिलियन व्यूज यूर्यू पर कमाए है और दोस्तों 8 मिलियन से जादा लाइक्स मिले हैं आप दोस्तों इतनी बड़ी स्थंख है कि साथ के एजिफ टू कई हॉलिवट फिल्मों से आगई है जो अतीत में ब्लॉक बस्टर बन गई थी अब के रिलीस होने पर बॉलिवट के कौन से कौन से रिकॉर्ड टूटेंग तो क्या मान लिया है कि एजी अफ चाप्टे टू के डारेक्टर ने ये मूवी है आंटी फिमिनिस्ट क्या के एजी अफ चाप्टे टू में फीमेल लीडिंग क्यारेक्टर्स होंगी कम इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में के लास तक बने रहे हमारे साथ हेलो एब्रिवान स्वागत है आपका बॉलिग्राफ स्टूडियोज में दोस्तों आज कल की फिल्म एंटिटेन्मेंट के लिए नहीं बलकि लोगों को एजुकेट करने के लिए बनती है इन फिल्मों में हर चीज को बहुती जादा सोच समझ कर डाला जाता है ताकि लोग इनसे कुछ इंफरमेटिव और एसेंशियल सीख सके अब आज आते हैं फिल्मों में यूज होने वाले एक बहुती इंपॉर्टेन्ट एलिमेंट की और जो है फेमिनिजम हाँ सही सुना आपने फेमिनिजम फिल्मों की दुनिया में इस वर्ड का बहु इसे पावरफुल फिल्म केजीएफ चाप्टर टू के आनलाइसस के बारे में आपको बताएंगे केजीएफ चाप्टर टू को डारेक्ट कर रहे हैं प्रशान निल इनकी स्टार कास्ट में सूपर स्टारी अश रवीना टंडन संजैदत श्रीनिदी शेटी और भी कई कलाक पार मौजूद होंगे और केजीएफ चाप्टर टू मूवी सच में कहीं न कहीं वोमन को नेक्स ट्रॉंग और इंडिपेंडन कारेक्टर शो करती है केजीएफ चाप्टर टू भले ही एक मेल गांग्स्टर के राउंड लिखी गई है पर इसमें ये फैक्नोर नहीं किया ज एक बच्चा उस मा के लिए दिये गए मोटिवेशन और करेज के चलते दुनिया जीतने के लिए सब कुछ करने की तयार रहता है और यहां इस मूवी के डारेक्टर ने एक औरत को एक पिता के बराबर दिखाया है जहां एक औरत ने पूरी मेहनत करके अपनी ओलाद को पाल के जीएफ चाप्टर वन हो या फिर चाप्टर टू रॉकी की मा का किरदार बेहदी स्ट्रॉंग दिखाया गया है जो सीधे सीधे वुमिन इंपावर्मेंट का प्रतीक है इस बार के जीएफ चाप्टर टू की बात करे तो फीमेल पॉलिटिक्स एन पावर को भी बहुत ही इस मूवी के ट्रेलर में ही उनके पावर को शो कर दिया जाता है दोस्तों कुछी दिनों पहले के जीएफ चाप्टर टू का टीजर भी रिलीज हुआ था जिसमें रवीना टंडन के कारेक्टर को बेहत पावर्फुल दिखाया गया है और ओर्डियंस को ये कारेक्टर काफ शो किया गया था और इस बार भी उनका कारेक्टर कुछ वैसा ही होने वाला है के जीएफ चाप्टर टू इंडीड वोमेन अंड मेन के बीच में जो ये जो पावर रिस्पेक्ट पेस और सोशल डिफरेंस की दिवार है उसे गिराता हुआ दिखेगा फिलाल तो इस फिल्म क रिलीज के लिए भारत की तमाम ओर्डिंस जंबेर से सिंतिजार कर रही है आप कितने जादा एक्साइटेड है के जीएफ चाप्टर टू के लिए हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए फिलाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही मुझे आनिया पढ़ना वत्त को दीजिए इजाज़त अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बढ़ाए